नमस्कार बचवा लोग, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से SSC adda 247 पर और नवदीप सर आपके साथ लाइव हैं। इसका मतलब जानकारी बहुत ही पुरजोर और बहुत ही पुख्ता। तो आइए आज का डिस्कशन हमारे पिछले वाली क्लास की सीरीज के कंटिन्यूएशन के साथ, यानी कि अनवरतता बनी रहनी चाहिए, वही हम सीखें जो हम सीखते आ रहे थे उसी के आगे का भाग। तो आइए शुरुआत करते हैं कि जब हमने ancient history को पढ़ना शुरू किया था, हमने प्राचीन भारत के शुरुआत की बात कही थी। तो प्राचीन भारत में हम लोगों ने समझा था कि कैसे हमारे सभ्यताओं का उदय हुआ, कैसे हमारे यहाँ पैलियोलिथिक एज, फिर उसके बाद मीजोलिथिक एज, फिर उसके बाद नियोलिथिक एज आई, चैल्कोलिथिक एज और आयरन एज भी बीच में कही जाती है, जिसे हमने पेंटेड ग्रेवेयर के नाम से जानने की कोशिश की थी। उसके बाद हमने हड़प्पा सभ्यता को थोड़ा समझा, वैदिक सभ्यता को थोड़ा समझा, इससे जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों को किया और अब आगे बढ़ करके हम थोड़ा महाजनपद काल, वैदिक धर्म और वैदिक धर्म के बाद जैन धर्म और बौद्ध धर्म को भी समझेंगे। इसके बाद हम लोग थोड़ा चर्चा करेंगे मौर्य साम्राज्य के बारे में, गुप्त साम्राज्य के बारे में, और इसके बाद हम लोग सम्राट हर्षवर्धन को क्यों नहीं पढ़ेंगे। सम्राट हर्षवर्धन एक ऐसा नाम जिनके इस दुनिया से जाते ही भारत में धीरे-धीरे राजनीतिक अस्थिरता आई और वो राजनीतिक उथल-पुथल या राजनीतिक अस्थिरता राजपूत राजवंशों को जन्म देती है। राजपूत राजवंशों के बाद आप देखते हैं कि अरब एवं तुर्की आक्रमण भारत में होने लगते हैं। वहीं से मध्यकालीन भारत की शुरुआत होती है। गुर्जर प्रतिहार राजवंश, गुर्जर प्रतिहार के अलावा राष्ट्रकूट, पाल, इन सभी को हम मध्यकालीन भारत के इतिहास में पढ़ते हैं। 712 ईस्वी के आसपास से लेकर के मोहम्मद बिन कासिम का आक्रमण और उसके बाद से लगातार 1707 औरंगजेब की मृत्यु तक। दोस्तों, इतिहास भारत का बहुत रिच है, बहुत ज्यादा प्रसिद्ध, बहुत ज्यादा समृद्ध, और इस समृद्ध प्रसिद्ध इतिहास को जब हम पढ़ना शुरू करते हैं तो कई बार हम खो जाते हैं और यही समस्या भी बन जाती है कई बार कि हम ये भी तो ध्यान देते चलें कि आखिर हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या जरूरी है। तो वैसे भी आप लोग बहुत प्यार से जुड़ते हैं, बहुत सारी चर्चाएं करते हैं। आइए शुरुआत करते हैं प्राचीन भारत के इतिहास भाग दो की। दोस्तों, इससे पहले कि मैं आप सभी को और भी जानकारियां दूं, मैं आप सभी को यह बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोगों में से किसी ने अड्डा 24/7 ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो भैया जल्दी से ऐप डाउनलोड कर लीजिए। इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और इसको ऐप को डाउनलोड करने के पीछे वजह यह है कि डाउनलोड कर लेंगे तो जो भी इस सेशन की पीडीएफ है वो पीडीएफ वगैरह है आपको मिल जाएंगी। आराम से मैं सभी पीडीएफ्स आपको दे पाऊंगा, आप सभी लोगों से कनेक्ट कर पाऊंगा। अब इसकी जो लिंक है ऐप डाउनलोड करने की लिंक, वो लिंक दी हुई है डिस्क्रिप्शन में और एक बार क्लास के अंत में मैं कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कर दूंगा। आइए इतिहास की चर्चा हम करते ही हैं और इतिहास की चर्चा करते हुए हम बहुत सारी महत्वपूर्ण चीजों को जानते ही हैं। तो हमने हड़प्पा को पढ़ लिया था, आप सभी लोगों ने हड़प्पा सिविलाइजेशन और हड़प्पा सिविलाइजेशन के साथ साथ वैदिक सिविलाइजेशन को थोड़ा समझा था और अपनी जानकारियों को एक बार पॉलिश किया था। हड़प्पा सभ्यता या वैदिक सभ्यता ये वास्तव में प्राचीन काल में भारत के विकास का एक क्रम है और भारत का विकास जैसे जैसे आगे होता गया है वैसे वैसे धीरे धीरे राजवंशों की उत्पत्ति हुई है। मैंने एक बहुत बढ़िया सा सिस्टम बताया था आपको कि ऋग्वैदिक काल में लोगों का समुदाय जन कहलाता था और ये जन जिस जगह पर रहता था उसे जनपद कहते थे। जनपद में हमेशा एक राजा होता था, कई सारे जनपद मिलकर के महाजनपद बनाते थे और इस महाजनपद में महाराजा होता था। कई सारे महाजनपद मिलकर के साम्राज्य बनाते थे, इस साम्राज्य में सम्राट होता था और कई सारे साम्राज्य मिलकर के एक राष्ट्र का निर्माण करते थे। और वो जो एक राष्ट्र है अखंड राष्ट्र, उस अखंड राष्ट्र का अगर कोई स्वामी हो, उस अखंड राष्ट्र का अगर कोई राजा हो तो उसे एक राट कह दिया जाता था। ऐसा चर्चा के दौरान हम लोगों ने पढ़ा और वास्तव में ये जितने भी आप बाद में आने वाले टाइटल्स को पढ़ते हैं, चाहे किसी राजा ने आदिवराह टाइटल लिया हो, अभिनव भोज, आंध्र भोज, यवन राज स्थापनाचार्य, परम भट्टकारक या आंध्र पितामह, या किसी ने आर्यावर्त पितामह, महाराजा धीराज, ऐसे कोई भी उपाधियां जो भी ली गई हैं, ये सभी उपाधियों के पीछे वजह सिर्फ और सिर्फ एक कि आखिर वो वैदिक काल से प्रेरित जरूर थीं। वैदिक काल के बारे में हमें इतनी ज्यादा जानकारी इसलिए भी मिल जाती है दोस्तों क्योंकि इनके लिखे हुए जितने भी ग्रंथ हैं वो सभी के सभी संस्कृत में हैं और संस्कृत अभी भी बोली जाने वाली, पढ़ी जाने वाली और लिपि को समझ करके उस पर जानकारी इकट्ठा कर लेने वाली भाषा है। परंतु अगर हम हड़प्पा काल की स्क्रिप्ट को पढ़ना शुरू करें तो हमें समझ ही नहीं आता कि आखिर वो क्या थी जिसे हम लोगों ने नाम दिया था बूस्ट्रोफेडॉन। मजेदार बात तो यह है कि जब हमें समझ में नहीं आया तो हमने नाम भी ऐसा ही दे दिया जो खुद भी समझ में ना आए। बोस्ट्रोफेडॉन क्या कहते हैं इसे दोस्तों? इसे कहते हैं भाव चित्रात्मक शैली। इसे कहा जाता है भाव चित्रात्मक शैली, या कई बार आप लोग कहते हो कि ये पिक्टोग्राफिक है। पिक्टोग्राफिक का मतलब ये कि ये फोटोज हैं, लिखा हुआ है और फिर फोटोज हैं, फिर लिखा हुआ है, इसमें बहुत सारी जानकारियां। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ करके दोस्तों हम थोड़ा वैदिक काल के समय काल की ही बात करें और जनपदों की बात करें जो कि वैदिक काल के अंत में बने भारत में। एक बार भारत का मैप देखेंगे तो आपको बहुत सारी जानकारियां धीरे-धीरे पुख्ता होती रहेंगी। हालांकि ये भारत का मैप पूरी तरह से करेक्ट मैप नहीं है, लेकिन फिर भी आप सभी लोगों के लिए मैं बता देना चाहता हूं कि जब वैदिक काल का लगभग अंत हुआ वैदिक काल यानी कि वैदिक एज, जब हम लोग बात करते हैं लगभग लगभग हम लोग बात करते हैं 600 ईस्वी पूर्व के आसपास, तो ये 600 ईस्वी पूर्व में दो घटनाएं एक साथ घट रही थीं। उन दो घटनाओं में या 600 बीसी में पहली घटना तो ये थी कि जो महाजनपद अस्तित्व में आए थे वो महाजनपद राजाओं द्वारा शासन किए जा रहे थे। तो एक तरफ महाजनपदों का निर्माण और दूसरी तरफ बहुत सारे धर्म अस्तित्व में आए। और ऐसा कहते हैं कि उस समय पर बासठ रिलीजन्स अस्तित्व में आए थे और इन बासठ रिलीजन्स में से ओनली टू सर्वाइव्ड। देखिए दोस्तों, ऐसा क्यों हुआ होगा? वास्तव में हम लोगों ने चर्चा की थी कि कैसे भारत के अंदर, भारत में वर्ण व्यवस्था थी। और वर्ण व्यवस्था को अगर हम समझना शुरू करते हैं दोस्तों, तो हम पाते हैं कि भारत की वर्ण व्यवस्था बटी हुई थी चार वर्णों में। एक ब्राह्मण, दूसरा क्षत्रिय, तीसरा वैश्य और चौथा शूद्र। अब देखिए, ब्राह्मण और क्षत्रिय, ब्राह्मण का काम होता था पढ़ाने लिखाने का, पूजा पाठ करवाने का, क्षत्रिय का काम होता था प्रोटेक्ट एंड रूल करने का। वास्तव में समाज में ये दोनों लोग धीरे-धीरे अपनी प्रोमिनेंस को और अपनी डोमिनेंस को दोनों को बढ़ा रहे थे, अपने महत्व को भी और अपने दबदबे को भी। लेकिन जो वैश्य और शूद्र थे, जिनमें से एक का काम होता था अर्थव्यवस्था को संभालना, तो दूसरे का काम होता था सर्विस सेक्टर को संभालना या वास्तव में सेवा क्षेत्र में पूरी निगरानी रखना। इन दोनों की सामाजिक स्थिति धीरे-धीरे नीचे जा रही थी। जब वैदिक काल में पहली बार पुरुष सूक्त के अंदर ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र वर्णों की उत्पत्ति की गई, उस समय पर ऐसा नहीं कहा गया था कि कोई क्षत्रिय है तो वह वर्ण से ऊपर होगा या कोई शूद्र है तो वह वर्ण से नीचे होगा। परंतु जैसे जैसे समाज आगे बढ़ता गया, लगभग छह सात सौ सालों में यह परिवर्तन हमें देखने को मिला कि वैश्य एवं शूद्र इन दोनों की सामाजिक स्थिति, इनकी वास्तव में सोशल कंडीशन थोड़ा डिग्रेड होती गई और जो ऊपर के दो हैं इनकी सोशल कंडीशन अपग्रेड होती गई। चूंकि इनकी सोशल कंडीशन अपग्रेड हुई और वैश्य एवं शूद्र की सोशल कंडीशन डिग्रेड हुई, तो यहीं से ये वर्ण प्रथा वास्तव में कास्ट सिस्टम यानी कि जाति प्रथा में परिवर्तित हो गई। तो अगर वर्ण प्रथा जाति प्रथा में परिवर्तित हो गई है, इसका मतलब राजा का पुत्र ही राजा बनेगा, पुजारी का पुत्र ही पुजारी, शूद्र का पुत्र हमेशा शूद्र होगा और वैश्य का पुत्र हमेशा वैश्य। अगर ऐसा है तो इस प्रथा को वैश्य एवं शूद्रों ने बहुत ओपनली एक्सेप्ट नहीं किया। इनके पास जैसे ही विकल्प आया उन्होंने विकल्प को चेंज करने की कोशिश की। और जो दूसरा विकल्प इन लोगों ने चुना दोस्तों, वो दूसरा विकल्प क्या था? दूसरा विकल्प था इन बासठ रिलीजन्स में से ओनली टू रिलीजन्स की ओर इनका झुकाव। दोस्तों ये जो दो रिलीजन्स थे, इन दो रिलीजन्स का नाम आप लोग पढ़ते हैं। एक का नाम है जैनिज्म और दूसरे का नाम है बुद्धिज्म। हम लोग जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में अभी चर्चा करेंगे, पर उसके पहले आइए थोड़ा सा महाजनपद काल को समझ लिया जाए, जहां से इक्का दुक्का प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। बौद्ध धर्म का एक ग्रंथ है दोस्तों, बौद्ध धर्म का एक ग्रंथ है जो कि अंगुत्तर निकाय के नाम से जाना जाता है। अंगुत्तर निकाय ये वास्तव में सुत्त पिटक के अंदर लिखा हुआ है, जिसकी मैं आगे चल करके चर्चा करूंगा। बौद्ध धर्म के अलावा जैन धर्म में भी एक ग्रंथ है और जैन धर्म के उस ग्रंथ का नाम है भगवती सूत्र। तो जैन धर्म का ग्रंथ भगवती सूत्र और बौद्ध धर्म का ग्रंथ अंगुत्तर निकाय, जो कि सुत्त पिटक के अंदर है, इन दोनों के अंदर एक बहुत प्रोफाउंड बात लिखी हुई है और वो है सोलह महाजनपदों की। सोलह महाजनपद कहां लिखे हुए हैं? जैन धर्म के भगवती सूत्र और बौद्ध धर्म के अंगुत्तर निकाय के अंदर। और वो सोलह महाजनपद अगर आप पढ़ना शुरू करते हैं दोस्तों, तो सोलह महाजनपद आपको कश्मीर से लेकर के बांग्लादेश तक मिलेंगे। पूरा जो आर्यावर्त है, उस आर्यावर्त में सिर्फ एक ही साउथ इंडियन महाजनपद हुआ करता था जिसका नाम था अस्सक, या उसको अस्मक कह दिया जाता है कई बार। वास्तव में अगर हम वैदिक काल की बात करते हैं तो वैदिक काल के बाद इन सोलह महाजनपदों का उदय हुआ और इन सोलह महाजनपदों को वास्तव में कहा जाता था षोडश महाजनपद। इनका नाम हुआ करता था षोडश महाजनपद, सिक्सटीन महाजनपदाज। तो आइए इन महाजनपदों के बारे में थोड़ी जानकारी इकट्ठा की जाए और समझना शुरू किया जाए कि आखिर कश्मीर, अफगानिस्तान से लेकर के बांग्लादेश तक फैले हुए इन महाजनपदों में क्या-क्या जानकारियां हमें मिलती हैं, कौन से महाजनपद की क्या राजधानी हुआ करती थी, कौन से महाजनपद की क्या खासियत हुआ करती थी, इन सब के बारे में हमारा एक डिस्कशन जरूर होना चाहिए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले अगर चर्चा की जाए मगध की पहली राजधानी कौन सी थी? यह आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, तो आंसर करें। मगध की पहली राजधानी चंपा है, वैशाली है, पाटलिपुत्र है या राजगृह है? और इसका वास्तव में सही उत्तर हो जाएगा, आप सभी को पता है, राजगृह। राजगृह इसका सही उत्तर है। और आइए मैं अभी आप लोगों को राजगृह के बारे में थोड़ा कुछ बताता हूं, कहानी कहां से शुरू होती है। तो देखिए दोस्तों, वैसे तो मगध पर अगर बात करें हम लोग तो मगध बिहार में था और मगध आज के मॉडर्न डे बिहार में है। तो मगध में सबसे पहले शासन करने वाले राजवंश का नाम क्या है? वास्तव में सबसे पहले शासन करने वाले राजवंश का नाम है हर्यंक राजवंश। तो दोस्तों यहां पर आप लोगों को एक नाम मिलेगा जिसका नाम है हर्यंक। हर्यंक डायनेस्टी। डायनेस्टी का मतलब होता है राजवंश। यह मोनार्की सिस्टम है, यहां पर राजा होगा। अच्छा, मजेदार सी बात यह थी, हर्यंक राजवंश की स्थापना करने वाले व्यक्ति का नाम था बिंबिसार और बिंबिसार के पिता का नाम था भट्टिया। भट्टिया कोई राजा नहीं हुआ करते थे, हाँ एक शाखा के प्रमुख जरूर थे और एक शाखा के प्रमुख होने की वजह से या एक क्लान के हेड होने की वजह से बिंबिसार को वो एज मिला। बिंबिसार ने मगध की स्थापना की और मगध में स्थापना करने के साथ सबसे पहली राजधानी बनाया उसने राजगृह को, जिसे गिरिव्रज के नाम से भी जाना जाता था और गिरिव्रज के अलावा राजगृह को ही जाना जाता था राजगीर के नाम से। तो ये तीनों नाम अगर आपको देखने मिले तो इसका मतलब ये राजगृह के ही हैं। और राजधानी किसने बनाई थी? तो बिंबिसार ने अपनी राजधानी बनाई, अपनी कैपिटल बनाई राजगृह को। उसके बाद बिंबिसार को उसी के पुत्र अजातशत्रु ने मार दिया और अजातशत्रु अगला शासक बना। अजातशत्रु के बाद अगला शासक बना उदयिन। और दोस्तों ये वह व्यक्ति है जिसने अपनी राजधानी का स्थानांतरण किया, यानी कि उदयन के समय पर जो कैपिटल है वो राजगृह ना होकर के बनी पाटलिपुत्र। और आप सभी लोगों को ये इस बात की पूरी जानकारी है कि पाटलिपुत्र आज का पटना है, जो कि बिहार की भी राजधानी है। तो भारत के सबसे पुराने शहरों में से एक काशी है और वैसे ही पुराने शहरों में से एक पटना भी है। गंगा नदी के किनारे वाले जितने भी शहर हैं वो अपना एक अलग ही महत्व रखते हैं।
तो दोस्तों यहां आप समझ पाएंगे कि इसे क्या कहते हैं, पाटलिपुत्र। अब देखिए, चूंकि बिंबिसार की हत्या की अजातशत्रु ने, माना जाता है अजातशत्रु की हत्या उदयन के हाथों हुई, तो कई बार इसे कहते हैं पितृहंता वंश। पितृहंता वंश कहने का मतलब जो अपने पिता को मार करके शासक बने। लेकिन मजेदार सी बात यह है दोस्तों कि आखिर इसके बाद क्या हुआ। तो सबसे पहले हर्यंक वंश में एक राजा हुए जिनका नाम है उदयन, और उदयन ने अपनी राजधानी बनाई पाटलिपुत्र। इसके पहले इनके दादाजी राजा हुआ करते थे जिनका नाम था बिंबिसार, और बिंबिसार ने अपनी राजधानी बनाई थी राजगृह। इसके बाद जो अगले शासक हुए उदयन के बाद थे अनिरुद्ध, मुंड और नागदशक। अनिरुद्ध, मुंड और नागदशक कोई इतने खास शासक नहीं थे, इसलिए उदयन के बाद उदयन के समय पर ही एक व्यक्ति ने इनके राज्य सेवाओं में सर्विस देनी आरंभ की, और वो राज्य सेवाओं में सर्विस देने वाले व्यक्ति का नाम हुआ करता था शिशुनाग। तो उदयन के बाद के जो राजा नागदशक हैं उनको शिशुनाग ने मारा और अपना राजवंश स्थापित कर दिया। तो दोस्तों इतिहास में एक नया राजवंश आ जाता है जिसका नाम है शिशुनाग राजवंश। और शिशुनाग राजवंश में से पहले राजा, पहला राजा शिशुनाग ने राजधानी को चेंज कर दिया। उसने राजधानी सबसे पहले पाटलिपुत्र से चेंज की और पाटलिपुत्र से चेंज करके कर दी राजगृह, और उसके बाद राजगृह से भी चेंज की और राजगृह से चेंज करने के बाद कर दी वैशाली। तो सोचिए कि पाटलिपुत्र से एक बार राजधानी राजगृह जाती है और फिर राजगृह से राजधानी हो जाती है वैशाली। ऐसा हुआ है तो शिशुनाग के समय काल में। और शिशुनाग के बारे में एक अचीवमेंट ये कही जाती है कि शिशुनाग ने प्रद्योत को खत्म कर दिया था। प्रद्योत राजवंश अवंती पर शासन किया करता था, अवंती मध्य प्रदेश में था। तो दोस्तों ये तो आप समझ गए कि पहला राजा जो शिशुनाग है, शिशुनाग राजवंश का, उसने पाटलिपुत्र से राजगृह, राजगृह से वैशाली ट्रांसफर किया। लेकिन इसके बाद शिशुनाग का ही अगला वंशज जिसका नाम है कालाशोक, जिसके समय पर दूसरी बौद्ध संगीति भी हुई थी। कालाशोक को ही कई बार काकवर्ण कहा जाता है। तो आप कालाशोक कहें या काकवर्ण कहें, कालाशोक या काकवर्ण के समय पर मगध की राजधानी बनी पाटलिपुत्र, और फिर लगभग आने वाले एक हजार साल तक ये पाटलिपुत्र ही मगध की राजधानी बनी रही। एक हजार साल तो नहीं, पर फिर भी छह सौ सालों तक लगभग पाटलिपुत्र ही राजधानी बना रहा। तो ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि राजगृह को राजधानी बनाने वाला बिंबिसार, पाटलिपुत्र को राजधानी बनाने वाला उदयन, पाटलिपुत्र से राजधानी को राजगृह और राजगृह से वैशाली ट्रांसफर करने वाला शिशुनाग, और उसके बाद अंत में फिर से पाटलिपुत्र को ही राजधानी बना देने वाले का नाम तो याद रखें कालाशोक या काकवर्ण। यह शिशुनाग का ही वंशज है, शिशुनाग का पुत्र कहा जाता है।
डन हो गया आप लोगों का ये नॉलेज वाला पॉइंट ऑफ व्यू। अब देखिए, वो जो 16 महाजनपद थे, उन 16 महाजनपदों की ये लिस्ट है। अभी मैं आपको मैप के माध्यम से दिखाऊंगा, मानचित्र से समझाऊंगा कि कहां पर, कहां कहां पर कौन-कौन से, अ, महाजनपद शासन कर रहे थे। देखिए दोस्तों, एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है जो आप लोग समझेंगे। अवंती साम्राज्य की राजधानी कौन सी हुआ करती थी? और दोस्तों, अवंती की दो राजधानियां हुआ करती थी। अवंती की राजधानी वैसे तो उज्जैनी थी, ये आप सभी लोगों को पता है, क्योंकि अवंती कहाँ हुआ करता था? तो अवंती हुआ करता था मालवा में। और आप सभी लोग जानते हैं कि मालवा कहाँ है, तो मालवा है मध्य प्रदेश में। आज का जहां महाकालेश्वर मंदिर है, वह उज्जैन शहर वास्तव में पहले अवंती के आसपास के बीचों बीच में था और उज्जैनी के नाम पर ही उज्जैन है। और मजेदार बात बताता हूं दोस्तों आपको, कालांतर में जब चंद्रगुप्त द्वितीय का शासनकाल होता है, जिसमें समुद्रगुप्त के बाद उनके पुत्र चंद्रगुप्त द्वितीय शासन करते हैं गुप्त वंश के, तो उस समय पर एक राजा के अंडर रहने वाले एक कवि थे जिनका नाम था कालिदास। कालिदास की रचनाओं के बारे में हम चर्चा करते हैं। अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूतम, मालविकाग्निमित्रम, रघुवंश महाकाव्यम, ऋतुसंहारम, कुमार संभवम, विक्रमोर्वशीयम, इतनी सारी सात रचनाएं उन्होंने लिखी हैं। लेकिन इन सात रचनाओं में से कालिदास जब मेघदूतम लिखते हैं तो उसमें उज्जैन का जिक्र करते हैं और बताते हैं कि एक यक्ष जो बैठा हुआ है सरगुजा के पर्वतों पर, वह नेपाल में रह रही अपनी प्रेयसी को प्रेम पत्र बादलों के माध्यम से लिखकर भेजता है। और तब क्या कभी किसी ने सोचा होगा कि आने वाले समय में वीडियो मैसेजेस, मल्टीमीडिया एमएमएस यानी मल्टीमीडिया मैसेजेस के सर्विसेज के जरिए कभी भेजे जाएंगे? दोस्तों, तब सोचा भी नहीं गया था, आज वही चीज संभव है। हमारे जो पूर्वज थे वो वास्तव में अगर बात की जाए सोच करके उसे इस धरातल पर लाने की, तो इसमें बहुत आगे थे। चलिए तो दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन अवंती साम्राज्य की राजधानी हुआ करती थी? तो अवंती साम्राज्य की राजधानी हुआ करती थी उज्जैनी। और देखिए, न सिर्फ कि इसकी एक राजधानी थी उज्जैनी, बल्कि इसके साथ साथ एक और राजधानी हुआ करती थी जिसका नाम था माहिष्मती। अब आपको यह बताना है कि उज्जैनी उत्तरी राजधानी थी, माहिष्मती दक्षिणी, या माहिष्मती उत्तरी राजधानी थी, उज्जैनी दक्षिणी। यह आपके लिए प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो यहां पर अवंती और उज्जैन के बारे में कौन से ग्रंथ में लिखा हुआ आपको मिलता है? तो याद रखिएगा, उज्जैन के बारे में जो वर्णन है वो मिलता है मेघदूतम में। और मेघदूतम को किसने लिखा है? महाकवि कालिदास ने। कालिदास को क्या कहते हैं दोस्तों? याद रखिएगा, कालिदास को कहते हैं शेक्सपियर ऑफ इंडिया।
इन्हें कहा जाता है शेक्सपियर ऑफ इंडिया। तो माहिष्मती और उज्जैनी ये दोनों आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। इसमें से मैं आपको बता देता हूं, उज्जैनी जो थी वो नॉर्थ की राजधानी थी, माहिष्मती जो थी वो साउथ वाले अवंती की राजधानी थी। सबसे बड़ा महाजनपद एरिया वाइज अगर कोई था तो याद रखिएगा सबसे बड़ा क्षेत्रफल के रूप में महाजनपद, सबसे बड़ा क्षेत्रफल अवंती महाजनपद का ही हुआ करता था, ठीक है, अवंती महाजनपद का ही हुआ करता था। ग्रंथ को इंग्लिश में कहते हैं स्क्रिप्चर, ग्रंथ को स्क्रिप्चर कहते हैं, लिटरेचर कहते हैं। आगे बढ़े तो एक और प्रश्न आप सभी के सामने छोड़ता हूं। Which of the following Mahajanapadas was located in South India? अकेला महाजनपद जो हमारे उत्तर भारत में आर्यावर्त वाले हिस्से में ना होकर के दक्षिण पथ के हिस्से में था, कंबोज, गांधार, श्रुसेन या अस्सक। और इसका सही आंसर हो जाएगा अस्सक। अस्सक को कई बार अस्मक के नाम से भी जाना जाता है और अस्मक का अर्थ अगर आप देखोगे तो ये साउथ इंडिया की तरफ था। आप पाएंगे एक प्रश्न पूछा जाता है बहुत ही बढ़िया सा ancient india से कि बताइए ये गोदावरी और कृष्णा दोनों नदियों के बीच में कौन सा महाजनपद हुआ करता था। तो गोदावरी और कृष्णा के बीच में एक महाजनपद था जिसका नाम था अस्सक, और अस्सक को ही अस्मक नाम से भी जाना जाता है। इसकी राजधानी क्या हुआ करती थी? इसकी राजधानी थी पोइतान। इसकी राजधानी पोइतान हुआ करती थी। दोस्तों कंबोज, कंबोज के बाद गांधार, कुरु, पांचाल, कोशाल, मल्ल, वृज्जी, काशी, अंग, मगध, वत्स, चेतीय, अवंती, मत्स्य, श्रुसेन। आप पाएंगे ये 16 महाजनपद थे और इन 16 महाजनपदों में महाराजा हुआ करते थे। तो अब आप सभी लोगों को ये पूरी तरीके से क्लियर हो गया है कि इन महाजनपदों में क्या खास था। अब दोस्तों अगर शुरुआती महाजनपद काल की बात की जाए तो महाजनपद काल में हर्यंक वंश के बारे में हम लोगों ने चर्चा की। हर्यंक वंश में पहला ही राजा जिसका नाम था बिंबिसार, बिंबिसार ने अपने शक्ति का प्रदर्शन किया और ये जो अंग प्रदेश था बांग्लादेश और बंगाल के पूर्वी हिस्से में था, इस अंग प्रदेश को मगध का हिस्सा बना लिया।
तो बिंबिसार ने अंग प्रदेश जीता और यह नाम आपको मिलता है कर्ण के बारे में भी। दोस्तों, जब हम महाभारत को पढ़ते हैं तो महाभारत काल में ऐसा कहा जाता है कि अंग प्रदेश का प्रभारी अगर किसी को नियुक्त किया गया था, अंग प्रदेश का राज्य किसी को दिया गया था, तो वो था कर्ण। और महाभारत में आपने सुना होगा दुर्योधन ने अपनी मित्रता के चलते ये अंग दे दिया था कर्ण को, इसीलिए अंगराज कर्ण कहे जाते हैं कर्ण। आप सभी लोगों ने सुना होगा उन्हें अंगराज कहा जाता है। तो अंगराज इसीलिए क्योंकि वो अंग के शासक बने थे। आगे बढ़ते हैं तो अंग प्रदेश को बिंबिसार ने जीता। बिंबिसार के इसे जीतने के बाद शिशुनाग की जब हम लोग बात करते हैं तो आप पाएंगे कि शिशुनाग ने जीता किसे, तो शिशुनाग ने जीता यहां अवंती को। और इस बीच में एक और व्यक्ति है जिसका नाम है बीचों बीच अजात शत्रु। तो अजात शत्रु ने किसे जीता? अजात शत्रु ने पूरा वृज्ज जीता, वृज्जि या वैशाली जो हुआ करता था उसे जीता। आगे बढ़ें तो एक और प्रश्न दोस्तों हम लोग करेंगे, प्राचीन भारतीय महाजनपदों के बारे में कौन सा कथन सही है, इसके बारे में बताएं। सभी महाजनपद अल्पतंत्रीय थे जहां शक्ति का प्रयोग लोगों के एक समूह द्वारा किया जाता था। सभी महाजनपद पूर्वी भारत में अवस्थित थे। महाजनपद कोई सेना नहीं रखते थे। बौद्ध एवं जैन ग्रंथों में 16 महाजनपदों को सूचीबद्ध किया गया है। इनमें से कौन सा करेक्ट है? तो करेक्ट तो इसमें डी वाला ही है। बुद्धिस्ट में जैसा कि मैंने कहा अंगुत्तर निकाय, अंगुत्तर निकाय और जैन धर्म में भगवती सूत्र, इन दोनों के अंदर ही 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। तो 16 महाजनपदों का नाम आप लोगों ने देखा ही है, इसका उत्तर डी हो जाएगा। अंग, मगध, काशी, वत्स, कौशल, श्रुसेन, पांचाल, कुरु, मत्स्य, चेदी, अवंती, गांधार, कंबोज, अस्मक, वज्जी और मल्ल। मल्ल की राजधानी हुआ करती थी कुशीनगर, कुशीनगर देवरिया और यूपी के पास। वैशाली थी राजधानी वृज्ज की, जो कि वैशाली बिहार में ही है। प्रतिष्ठान या पैठान ये गोदावरी के नदी के तट पर महाराष्ट्र में। अस्मक की राजधानी, कंबोज की राजधानी पूंछ, राजौरी एवं कश्मीर में। गांधार की राजधानी तक्षशिला रावलपिंडी में। अवंती की राजधानी उज्जैन और माहिष्मती मध्य प्रदेश एवं मालवा के क्षेत्र में। चेद की राजधानी सोथिवती, सोथिवती बांदा में है, बांदा बुंदेलखंड में है, जहां केन नदी जाकर यमुना से मिलती है। बुंदेलखंड। मत्स्य विराटनगर जयपुर, पांचाल की अहिच्छत्र और कंपिल्य पश्चिमी उत्तर प्रदेश, श्रुसेन मथुरा, मथुरा में ही, कौशल श्रावस्ती ईस्टर्न उत्तर प्रदेश, वत्स की कौशाम्बी इलाहाबाद के पास जो कि अब प्रयागराज के नाम से जाना जाता है। काशी की राजधानी भी काशी हुआ करती थी और इसका नाम था बनारस। दोस्तों एक बहुत अच्छी सी बात है आप लोग पाएंगे इतिहास में, वाराणसी, और ऐसा माना जाता है कि ये वाराणसी जो नाम है वो वास्तव में दो नदियों के नाम से लिया गया है, जिसका एक है वरुणा और दूसरा है असी। और वरुणा और असी की वजह से इस शहर को वाराणसी के नाम से जाना गया, जिसे हम लोग काशी कहते हैं। एक और खास बात जो काशी के बारे में आप सभी को बताना चाहूंगा कि काशी में लोग मरकर स्वर्ग जाते हैं। ऐसा कहते हैं कि जब आप जाप करते हैं महामृत्युंजय मंत्र का, और उस महामृत्युंजय मंत्र में महामृत्युंजय मंत्र को पढ़ते हुए वहां एक शब्द आता है सुगंधिम पुष्टिवर्धनम, तो उसमें जो सुगंधि है उस सुगंधि का मतलब किसी महक से नहीं है। उस सुगंधि का मतलब है जब आप मरने वाले होंगे उसके कुछ क्षण पहले आपके जीवन के सभी कर्म जो आपने खराब किए हैं आपकी आंखों के सामने दौड़ जाएंगे, और उन कर्मों की जो महक है, उन कर्मों की जो महक या गंध दोनों में से कुछ भी हो सकता है, वो जब आपकी आंखों के सामने जाती है तो उस समय सबसे ज्यादा कठिन वक्त हो जाता है जीवन का, मरने के तुरंत पहले पहले की बात है। इसलिए लोग काशी में आकर मरते थे, कहते थे कि अगर काशी में आकर मरो तो जीवन के पाप और पुण्य बराबर ही हो जाते हैं, और जीवन के पाप पुण्य बराबर हो जाते हैं तो काशी में मरने पर सीधे स्वर्ग मिलता है। मैं हमेशा कहता हूं, कबीरदास जी जिनके बारे में आप लोग पढ़ते हैं, गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए, ये दोहे जो आप कबीरदास जी के पढ़ते हैं, इन दोहों में से एक बहुत इंपॉर्टेंट दोहा है कबीरदास जी का। कबीरदास जी ने अपना पूरा जीवन वाराणसी और काशी में ही गुजारा था, और जब उनके मृत्यु की बारी आई तो उन्होंने कहा कि मैंने राम भक्ति की है, मैं निर्गुण उपासक रहा हूं, मैंने भले ही मूर्ति पूजा को कभी भी अपनाया ना हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मेरी भक्ति में कोई कमी है। और मैं भक्त होकर ऐसी जगह मर करके स्वर्ग गया जहां मर के हर कोई स्वर्ग चला जाता हो, तो फिर मेरे राम भक्ति का मतलब ही क्या। तो वो कहते हैं कि मैं काशी में नहीं मरूंगा, मैं ऐसी जगह जाकर मरूंगा जहां लोग मरने के बाद सीधा नर्क जाते हों। और काशी के पास ही एक ऐसी जगह है जिसका नाम है मगहर। मानते हैं कि मगहर में मृत्यु हो तो मगहर में मृत्यु होने के बाद सीधे व्यक्ति नर्क को जाता है। और कबीरदास जी तब कहते हैं, क्या काशी क्या ऊसर मगहर, राम हृदय भय मेरा, जो काशी तन तजय कबीरा, रामे कौन नहीं हो रहा। अगर मैं काशी में रह करके मर गया और स्वर्ग चला गया तो फिर मेरे राम भक्ति का मतलब क्या।
तो दोस्तों वाराणसी आप सभी लोग समझ गए हैं, वरुणा एवं असी ये दो नदियों के नाम पर लिया गया है। बहरहाल आगे बढ़ें तो आगे बढ़ करके हम इतिहास में और भी चर्चा करते हैं। प्राचीन भारत में कितने महाजनपद थे आप सभी जानते हैं, 16। इनका जिक्र कहाँ है वह भी मैंने आपको बता दिया। अवंती के साउथ की राजधानी कहाँ हुआ करती थी? तो दोस्तों अभी हम लोगों ने चर्चा की, महिष्मती अवंती के साउथ की और उज्जैनी अवंती के नॉर्थ की। तो ये याद रखेंगे, नॉर्थ और साउथ। आगे बढ़ें तो first ruler of Magadh Mahajanapada in six century BC, यानी कि छठी शताब्दी ईस्वा पूर्व में मगध महाजनपद के पहले शासक कौन थे? तो दोस्तों वह थे बिंबिसार। हम सभी ने चर्चा की। कौन से बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर में 16 महाजनपदों के बारे में लिखा हुआ है? तो मैंने अभी अभी चर्चा की अंगुत्तर निकाय के बारे में। अंगुत्तर निकाय के अलावा अवंती महाजनपद का वर्तमान आधुनिक स्थान क्या है? तो आप सभी जानते हैं कि यह कहीं और नहीं, यह है मध्य प्रदेश में। और मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में? तो याद रखिए यह है मालवा क्षेत्र में। आगे बढ़ते हैं हम तो पाते हैं कि दोस्तों Which of the following literature gives a description of 16 Mahajanapadas? निम्नलिखित में से कौन सा साहित्य 16 महाजनपदों का वर्णन देता है? भगवती सूत्र, संयुक्त निकाय, धवल टीका या शांतिनाथ चरित? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भगवती सूत्र। लेकिन याद रखें भगवती सूत्र कौन से धर्म का ग्रंथ है? जैन धर्म का। आगे बढ़ते हैं तो एक और प्रश्न हमारे पास आता है, Who defeated his maternal uncle Prasenjit the king of Kosal? देखिए प्रसेनजीत को किसने हराया जो कि कौशल के राजा हुआ करते थे, और कौशल के राजा को यानी कि अपने मामा को ही हराया, मामा को ही पराजित किया। तो ये कोई और नहीं, याद रखें अजातशत्रु नाम का एक व्यक्ति हुआ करता था जिसने आगे बढ़ करके कौशल और वृज्जि पर कब्जा कर लिया था। एक और प्रश्न आता है कि बताइए most of the Mahajanapadas were fortified because, महाजनपद सबसे दृढ़ थे या उनमें किले बना करके उनकी दीवारों को बहुत अच्छे से सुदृढ़ बनाया गया था, और उसके पीछे वजह यह थी कि क्षेत्र में लकड़ी, ईंट और पत्थर की उपलब्धता के कारण अपने धन और शक्ति को परिलक्षित करते थे, शासक आक्रमणों से डर गए थे, वे अपना संरक्षण सुनिश्चित करना चाहते थे या वो अमीर योद्धा परंपरा के प्रतीक थे। Of availability of wood, brick, stones in the area, they reflected their wealth and power. The people were sacred, scared of attack and wanted to ensure that they were protected and they were symbols of the rich warrior tradition. और इसका सही उत्तर दोस्तों हो जाएगा, एक मिनट कहां गया, हाँ, लोगों के ऊपर आक्रमण होते थे इसलिए लोग सुरक्षित नहीं थे।
आगे चलें तो एक और प्रश्न है हमारे पास, इनमें से कौन सा कौशल महाजनपद की राजधानी हुआ करती थी? तो दोस्तों याद रखिएगा कौशल महाजनपद की राजधानी हुआ करती थी श्रावस्ती। चंपा राजधानी कहाँ की थी? तो चंपा थी अंग की राजधानी। मथुरा राजधानी कहाँ की थी? तो याद रखिएगा कि श्रुसेन, श्रुसेन की राजधानी मथुरा और उज्जैन किसकी राजधानी हुआ करती थी? तो यह भी याद रखिए अवंती की राजधानी हुआ करती थी उज्जैन। आगे बढ़ते हैं तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट महाजनपदों के बारे में सही है? यह प्रश्न, not all Mahajanapadas had a capital city. All the rajas of a Mahajanpada met together in assemblies called Sangha to decide upon issues. The army in Mahajanpada was maintained largely from the gifts made by the locals. Each Mahajanpada was ruled not by one but thousands of rulers together, each known as Raja. तो इनमें से कौन सा सही सेंटेंस है? और दोस्तों इनमें से जो सही सेंटेंस है वो याद रखिएगा कि सही सेंटेंस हो जाएगा डी। रुकेगा, कहां चला गया? ये ऑप्शन है, each Mahajanapada was ruled not by one but thousands of rulers together, each known by raja. तो महाजनपद में अलग-अलग राजा हुआ करते थे और इन अलग-अलग राजाओं ने अपने शासन को मेंटेन रखा। महाजनपदों के बारे में कौन सा सही नहीं है? They have capital city, they are fortified towns, they are 20 in number, they are mentioned in ancient literatures and scriptures. और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा they are 20 in number. अब आप सभी से मेरा प्रश्न यह है कि आप बताइए कौन सा महाजनपद था जो रिपब्लिक था? रिपब्लिक का मतलब कौन सा महाजनपद गणतंत्र था, और दूसरा कौन सा महाजनपद गणतंत्र था? सबसे पहला तो यही है प्रश्न, आप सभी लोगों को बताना है इसका उत्तर क्या होगा। आगे बढ़ते हैं मित्रों, तो आगे बढ़ करके हम लोग पहुंचेंगे बौद्ध धर्म और जैन धर्म की एक विशेष चर्चा पर। देखिए, जब जब हम बौद्ध धर्म की चर्चा करते हैं, जैन धर्म की चर्चा करते हैं, जैन धर्म की उत्पत्ति कुछ इतिहासकार पहले मानते हैं, कुछ इतिहासकार बाद में मानते हैं, परंतु अगर हम थोड़ा सा शास्त्रों से जुड़ना शुरू करें, थोड़ा सा शास्त्रों से जानकारी लेना शुरू करें, तो हम ये पाते हैं कि जैन धर्म वास्तव में अगर फैला तो जैन धर्म के फैलने की वजह हुआ करते थे तीर्थंकर। तो आइए सबसे पहले जैन धर्म को पढ़ते हैं। जैन जो शब्द है, ये जैन शब्द किससे निकला है? तो दोस्तों याद रखिएगा, जैन शब्द निकला है किसी और से नहीं, जैन शब्द निकला है जिन से। और जिन का मतलब क्या होता है? तो जिन का अर्थ होता है कॉन्करर ऑफ सेंसेस।
कॉन्करर ऑफ सेंसेस, इसे कहेंगे ऐसा व्यक्ति जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो, इंद्रियों का विजेता कहलाएगा जिन या जैन। अब क्या आपके अंदर इतनी क्षमता है कि आप अपने अंदर वास्तव में सेंसेस को काबू कर सकें? आप अपने अंदर, अपने अंदर की इच्छाओं को पूरी तरीके से मारकर अपने कर्मों की बात सुने, ना कि अपने मन की। ऐसा बहुत कम होता है दोस्तों, और बहुत कम इसलिए भी क्योंकि कोई भी व्यक्ति जैन नहीं बन सकता। आइए मैं आपको एक कहानी बताता हूं, उस कहानी के हिसाब से हम इसे समझना शुरू करेंगे। दोस्तों, ऐसा मानते हैं कि ये श्रमण दर्शन से निकला हुआ धर्म है। अब श्रमण दर्शन वास्तव में एक बार प्रश्न पूछा गया है कि which philosophy that Jainism caters, तो इसको कहते हैं श्रमण। और श्रमण फिलॉसफी के अंदर एक सिद्धांत होता है दोस्तों, और उस सिद्धांत को हम लोग कहते हैं, there is a principle called स्यादवाद। जैन धर्म स्यादवाद पर आधारित है। स्यादवाद पर चर्चा करते हैं। स्यादवाद का मतलब होता है कि हम ये नहीं मान करके चल सकते कि किसी में आत्मा नहीं होती। सजीवों में आत्मा होती है, लेकिन सजीवों के साथ-साथ निर्जीवों में भी आत्मा पाई जाती है, ऐसा जैन धर्म का मानना है। यानी जैन धर्म वास्तव में एक शब्द जिस पर सबसे ज्यादा फोकस करता है वह आप पाएंगे, उसे कहते हैं परस्परोपग्रहो जीवानाम। परस्परोपग्रहो, परस्परोपग्रहो, परस्परोपग्रहो जीवानाम। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों के लिए यह शब्द नया हो, लेकिन परस्परोपग्रहो जीवानाम का मतलब आत्मा एक दूसरे को, आत्मा एक दूसरे को सेवा देती हैं। इसका अर्थ है souls render service to one another. Souls render service to one another. परस्परोपग्रह, परस्परोपग्रहो जीवानाम, और फिर परस्परोपग्रहो जीवानाम पर पूरी तरह से बेस्ड ये जैन धर्म वास्तव में किसके द्वारा यहां पर लाया गया? तो पता है ये कैसे लाया गया? ये लाया गया पृथ्वी पर तीर्थंकरों द्वारा। और मैं आप सभी से ये निवेदन करके कहना चाहता हूं कि जो तीर्थंकर होते हैं हमारे, वो तीर्थंकर का अर्थ होता है गुरु। गुरु का मतलब जो पाथ दिखाए, जो हमारा मार्गदर्शन करे, पथ प्रदर्शक हैं ये, मार्गदर्शक हैं ये। और दोस्तों जब हम बात कर रहे हैं पथ प्रदर्शन करने वाले या मार्गदर्शक की, तो हम इन्हें भगवान नहीं मानेंगे। इसलिए तीर्थंकरों के नाम के आगे हमेशा एक शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, इन्हें कहते हैं स्वामी। तो अब जैन धर्म जब शुरुआत हुई तो जैन धर्म की शुरुआत ऐसा कहते हैं कि जैन धर्म के पहले तीर्थंकर ने की। और जैन धर्म के पहले तीर्थंकर हुआ करते थे ऋषभ देव जी, जिन्हें आदिनाथ जी के नाम से भी जाना जाता है। तो ऋषभ देव स्वामी या आदिनाथ स्वामी या ऋषभ देव जी या आदिनाथ जी के बारे में थोड़ा जानकारियां हम लोग इकट्ठा करेंगे। पहले तीर्थंकर हुए ऋषभ देव जी या आदिनाथ जी। ऋषभ देव जी या आदिनाथ जी ये पहले थे, और ऐसा करते हुए दोस्तों टोटल 24 तीर्थंकर हुए हैं जैन धर्म में। और 24वें तीर्थंकर जो हुआ करते थे उनका नाम था वर्धमान महावीर स्वामी। तो ऋषभदेव जी से लेकर के वर्धमान महावीर स्वामी तक ये जो पूरा डिस्कशन है, इस डिस्कशन पर हम लोग हम काफी समय गुजारेंगे। हम जानेंगे इनके बारे में कितना है ना, कितना हमारे पास जानकारी हो सकती है, कितना हम लोग इनके बारे में समझ सकते हैं। जैसे ऋषभदेव जी का जिक्र ऋग्वेद में भी है। ऐसा कहते हैं कि ऋषभदेव स्वामी और अरिष्ट नेमी स्वामी, इन दोनों को ऋग्वेद के अंदर भी मेंशन किया गया है। और बहुत सारे तीर्थंकर ऐसे हैं जो हमारे पुराणों में हैं, जैसे भागवत पुराण में, वायु पुराण में इनकी चर्चा मिलती है। वैदिक धर्म की अगर बात करें तो वैदिक धर्म में जितने भी लिटरेचर हैं, लिटरेचर का मतलब साहित्य, वो साहित्य दो हिस्सों में बटे हुए हैं। और मैं आपको बड़ा बढ़िया सा एक एग्जाम्पल देकर के बताता हूं दोस्तों। वैदिक धर्म की जब जब हम लोग चर्चा करेंगे, वैदिक धर्म में जितने भी साहित्य होंगे उन साहित्यों को या जितने भी ग्रंथ होंगे उन ग्रंथों को दो हिस्सों में बांटा जाएगा। स्क्रिप्चर जब दो हिस्सों में बटेंगे तो एक होंगे श्रुति। श्रुति का मतलब यह है कि जिन्हें सुन करके आगे बढ़ाया गया है, listened and followed, listened and followed. अच्छा, दूसरे तरह के जो स्क्रिप्चर हैं उन्हें कहते हैं स्मृति। स्मृति का मतलब होता है ऐसे जो याद कर करके लिखे गए हैं। इसका मतलब रिमेंबर्ड and written. मैं एग्जाम्पल देता हूं, ऐसे आप समझ पाएंगे कि श्रुति साहित्यों में आमतौर पर आते हैं वेद और वेदों के साथ साथ उपनिषद। वेद और उपनिषद ऐसे ग्रंथ हैं जिनको सुन करके आगे बढ़ाया गया है। वेद और उपनिषदों में आप आमतौर पर भगवान के महिमा मंडन को नहीं सुनते, आप यहां कार्मिक या जो कर्म का सिद्धांत है उसको ज्यादा सुनते हैं। ऐसे ही स्मृति साहित्यों की जब बात की जाए तो यहां पुराण, महाभारत, रामायण, इन सभी ग्रंथों का हम लोग काफी अध्ययन करते हैं। तो स्मृति में आपको भगवान मिलेंगे, स्मृति में आपको भगवान की कहानियां मिलेंगी, लेकिन अगर बहुत टेक्निकल रूप से समझा जाए और आप लोग इसको समझ सकें तो बस दो मिनट में मैं अपनी बात कहना चाहूंगा कि जो जो श्रुति में लिखा हुआ है, श्रुति का ही एप्लीकेशन है स्मृति। जैसे मैं एक बहुत छोटी सी बात कहता हूं, कहता हूं आपको कर्म के बारे में। जैन धर्म कहता है सही कर्म कीजिए, जैसे झूठ मत बोलिए। झूठ बोलने का मतलब आपने कर्म गलत कर दिया, और जब आप कर्म गलत करते हैं तो आपकी आत्मा को कभी मोक्ष नहीं मिल सकता। हिंदू धर्म कर्म के ऊपर तो फोकस करता ही है, कर्म के साथ साथ ये बात भी कहता है कि आप जो कर्म करते हैं उस बात से बहुत ज्यादा अंतर नहीं आएगा, आपके कर्मों का रिजल्ट कभी भी नेगेटिव नहीं आना चाहिए, आपके कर्मों का रिजल्ट हमेशा पॉजिटिव ही आना चाहिए। समझने की कोशिश कीजिए। दोस्तों, पुराणों में और महाभारतों में हम कुछ कहानियां पढ़ते हैं। मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाऊंगा। भगवान शिव आदि हैं, अनंत हैं, और भगवान शिव जब जब तपस्या में जाते थे तो कई बार तपस्या में लीन होने के बाद उन्हें समय का पता ही नहीं चलता था। समय का पता ना चलने का अर्थ यह है पंद्रह साल बीत जाना, बीस साल बीत जाना, या कई बार सहस्त्र वर्षों बीत जाने तक वो गुफा के अंदर तपस्या ही करते रहते थे, अपने आप में स्वयं में लीन हो जाते थे। मां पार्वती को एक बार शिव जी को बुलाना था और मां पार्वती ने यह काम सौंपा कामदेव और रति को। कामदेव जी अपने स्टाइल के हिसाब से पहुंचे और उन्होंने गुफा के अंदर कुछ नृत्यिकाओं को लेकर के फूलमाला सजा करके और भगवान शिव को तपस्या से उठाने की कोशिश की। कामदेव जी के इस कृत्य से भगवान शिव क्रोधित हुए और क्रोधित होने के बाद उन्होंने अपनी ये दोनों आंखें ना ओपन करते हुए तीसरी वाली आंख ओपन कर दी। और तीसरी आंख ओपन होने का मतलब यह है कि सब कुछ प्रलय में डूब जाएगा। जैसे ही भगवान शिव की तीसरी आंख खुली, सब कुछ जलकर भस्म हो गया। मां पार्वती और रति जो गुफा के बाहर खड़ी होकर के भगवान शंकर के बाहर आने की प्रतीक्षा कर रही थी, उन दोनों को सिर्फ भगवान शंकर ही आते दिखे, बाकी और कोई नहीं।
तब रति मां पार्वती को श्राप देती हैं और उन्होंने कहा कि जैसे मेरी कोख से कोई संतान नहीं जन्मी, वैसे ही आपकी कोख से भी कोई संतान नहीं जन्मेगी। आप सोचें कि इस ब्रह्मांड की या इस ब्रह्मांड के अलावा जितने ब्रह्मांड होंगे, उन ब्रह्मांडों में सबसे ज्यादा शक्तिशाली महिला जिसके नौ रूप हैं, फ्रॉम द मोस्ट हम्बल मां Parvati to the most lethal मां काली, उनको एक नॉर्मल लेडी श्राप दे रही है और उनको यह श्राप लग भी गया। मां पार्वती को श्राप लगा। कार्तिकेय जी तेज से उत्पन्न हुए हैं, गणेश जी मैल से उत्पन्न हुए हैं और मां तुलसी वो कहां से उत्पन्न हुई दोस्तों? वृक्ष से। लेकिन कोई भी मां पार्वती की कोख से उत्पन्न नहीं हुआ। कर्म, कर्म के प्रभाव से भगवान तक नहीं बच पाए, इंसान क्या चीज है, इस बात पर फोकस करता है वास्तव में ये श्रुति साहित्य जो कि स्मृति साहित्यों पर बात करता है। ये बहुत ही गूढ़ बात है वैसे समझी जाए तो, लेकिन बहुत ही आसान शब्दों में मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। लेकिन इसी कर्म के सिद्धांत पर जब हमारा जैन धर्म चलता है तो जैन धर्म हमें सीधे-सीधे कहता है कि नहीं, सिर्फ एक ही कार्य है आपके पास, और एक ही कार्य क्या, वो ये कि आपको सही काम करने हैं और सही काम करने के बाद ही आपको मोक्ष मिलेगा। क्योंकि वास्तव में करना क्या है, करना है कि आपको मोक्ष मिलना चाहिए। ठीक है, तो देखो दोस्तों, यहां तक तो हम लोगों ने समझा। अब इन्हीं समझने वाली चीजों में हम लोग थोड़ा जैन धर्म के साथ-साथ बौद्ध धर्म की भी चर्चा कर लेते हैं। और दोस्तों बौद्ध धर्म के साथ-साथ हम लोग ये समझेंगे कि क्या प्रश्न आपकी परीक्षाओं में पूछे गए। ये बातें सिर्फ और सिर्फ आपके इंटरेस्ट लेने के लिए। और अब आइए बौद्ध धर्म की बात करते हैं, थोड़ा सा बुद्धिज्म की। देखिए दोस्तों, बौद्ध धर्म के बारे में ऐसा तो नहीं कहा जाता कि कोई तीर्थंकर थे। बुद्धिज्म या जो बौद्ध धर्म है ये वास्तव में एक ही व्यक्ति द्वारा शुरू किया गया और बौद्ध धर्म को शुरू करने वाले व्यक्ति का नाम है महात्मा बुद्ध। वास्तव में महात्मा बुद्ध को अगर कहा जाए, महात्मा बुद्ध को अगर कहा जाए तो महात्मा बुद्ध को दो तीन टाइटल मिले हुए हैं। सबसे पहली बात, इन्हें कहा जाता है लाइट ऑफ एशिया। खूब पूछा हुआ प्रश्न है ये कि एशिया का प्रकाश किसे कहते हैं, तो एशिया का प्रकाश कहा जाता है महात्मा बुद्ध को। दूसरी बात, इन्हें कहा जाता है शाक्य मुनि। इन्हें शाक्य मुनि से भी संदर्भित किया जाता है। शाक्य मुनि कहने का अर्थ यह है कि वास्तव में इनके पिताजी शाक्य गण के मुखिया हुआ करते थे, शाक्य गण के राजा हुआ करते थे। तो जैसे एक कोई कबीला है और वो शाक्य कबीला है, तो उस शाक्य कबीले के प्रमुख थे इनके पिताजी, क्षत्रिय थे ये, और इसलिए इन्हें शाक्य मुनि कहा जाता है। फिलहाल हम आगे बढ़ करके थोड़ा सा गौतम बुद्ध के जीवन परिचय पर एक डिस्कशन करें। अगर गौतम बुद्ध के जन्म की बात की जाए तो जन्म इनका हुआ था पाँच ईस्वी पूर्व में, और इनका जन्म जो हुआ था वो हुआ था कपिल वस्तु। एक जगह है कपिल वस्तु, ये एक जगह है लुम्बिनी में, और लुम्बिनी इस समय पर नेपाल में है दोस्तों। वहीं अगर इनके महापरिनिर्वाण की बात की जाए, इनके महापरिनिर्वाण की बात की जाए तो इनका महापरिनिर्वाण हुआ था। महापरिनिर्वाण का मतलब होता है इस दुनिया से चले जाना। तो देखो दोस्तों, महापरिनिर्वाण इनका हुआ चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में, और यह महापरिनिर्वाण हुआ था कुशीनगर नाम की एक जगह पर। और कुशीनगर कहाँ है? कुशीनगर उत्तर प्रदेश में है। ऐसा कहते हैं इन्होंने सुक्क माधव खा लिया था। सुक्क माधव खाया मतलब सुक्क माधव कहते हैं कि सुअर का मांस खा लिया था इन्होंने गलती से, और उसी वजह से, सुअर का मांस खाने की वजह से ग्लानि में इनकी इस दुनिया से विदा हो गई। देखो दोस्तों, आगे चल करके हम इनके बारे में कुछ और बेसिक फैक्ट जानें। इनके पिता का नाम क्या था? तो इनके पिता का नाम हुआ करता था शुद्धोधन। इनके पिता का नाम था शुद्धोधन। इनकी जो मां जिन्होंने इनको जन्म दिया उनका नाम हुआ करता था महामाया। और इनकी जो धाय मां थी जिन्होंने इनका पालन पोषण किया, कहा जाता है कि वो इनकी मौसी भी थी, उनका नाम था प्रजापति गौतमी। प्रजापति गौतमी के बारे में एक बात कही जाती है, पहली महिला, पहली महिला जिन्होंने, जिन्होंने संघ ज्वाइन किया। अभी मैं इस पर आऊंगा कि संघ क्या है। बुद्धम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि, है ना, धम्मम शरणम गच्छामि, ऐसी बात कही जाती है। तो देखिए दोस्तों, इनकी जो मां थी महामाया जी, ऐसा कहा जाता है कि इनके जन्म के कुछ ही दिनों बाद चल बसी, और चूंकि इनके जन्म के कुछ ही दिनों बाद चल बसी, इसलिए प्रजापति गौतमी जो इनकी धाय मां थी उन्होंने इनका पालन पोषण किया है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सुनेंगे तो इनके बचपन का नाम हुआ करता था सिद्धार्थ।
आप में से बहुत लोग सिद्धार्थ नाम वाले होंगे। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ हुआ करता था और यह भी याद रखें कि इनकी पत्नी का नाम हुआ करता था यशोधरा और इनके पुत्र का नाम हुआ करता था राहुल। इनके एक रथ का घोड़ा था और इनके रथ के घोड़े का नाम हुआ करता था कंटक। और जो इनका चैरियोटीर यानी कि इनका सारथी था, उस सारथी का नाम हुआ करता था चन्ना। कुछ ये जानकारियां हैं जो वास्तव में आपको लेनी चाहिए। बौद्ध धर्म की शुरुआत करने वाले हैं गौतम बुद्ध, जिन्हें एशिया का प्रकाश और शाक्य मुनि भी कहा जाता है। दोस्तों, शुद्धोधन जो थे, इनके बारे में याद रखिए कि ये शाक्य गण के मुखिया हुआ करते थे। मुखिया यानी कि ये एक राजा थे और इनके राजा होने की वजह से ही शुद्धोधन को कहा जाता है दोस्तों कि ये शाक्य गण के मुखिया थे, इसलिए गौतम बुद्ध जी या जो महात्मा बुद्ध हैं वो शाक्य मुनि कहे जाते हैं। मां महामाया धाय मां प्रजापति गौतमी, पत्नी यशोधरा, पुत्र, पुत्र है इनके राहुल, घोड़ा इनका है कंटक और सारथी है इनका चन्ना। अब इसमें एक क्या बड़ी मजेदार सी बात है, उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। देखो, जानते हो दोस्तों, ये ऐसा कहते हैं कि बड़े वैभव में पले बढ़े थे और वैभव में पलने बढ़ने की वजह से इनके अंदर हमेशा एक भाव आता रहा कि हम कैसे आने वाले समय में दर्द को, दुख को समझेंगे। तो दर्द और दुख को समझने के लिए इन्होंने धीरे-धीरे अपने ही अंदर उन सभी चीजों को रखना शुरू कर दिया जो दुख दर्द दे सकती हैं। इनके बचपन से जुड़ी हुई बहुत सारी कहानियां हैं कि इन्होंने एक बार एक बच्चे को रोते हुए देखा, फिर एक अधेड़ उम्र के व्यक्ति को भी, एक जवान व्यक्ति को भी और एक मरे हुए व्यक्ति की अर्थी भी देखी और उसके बाद इनके जीवन में बहुत सारे परिवर्तन आए। ये अपने ही राजा वाले राजबाग में टहल रहे थे और अचानक से एक हंस आ गिरा जिसको तीर लगा हुआ था और जब इन्होंने तीर निकाला तो उस हंस की मृत्यु हो गई। हंस की मृत्यु होने पर उन्हें यह समझ आया कि क्यों लोग अपनी खुशी के लिए दूसरों की हत्या कर देते हैं। ये सब कहानियां अलग-अलग हैं, अलग-अलग जगह पर हमें मिलती हैं। भगवान जो भी बनेंगे, भगवानों के बारे में हमें हमेशा बहुत सारी प्रेरक कहानियां सुनने को मिलेंगी। परंतु बात यह है कि जब हम बौद्ध धर्म के महात्मा बुद्ध की चर्चा करते ही हैं तो महात्मा बुद्ध के जीवन में 29 वर्ष की अवस्था में एक परिवर्तन आया।
29 वर्ष की अवस्था, यानी when he was 29 years of age, he saw the trembling change in his entire life. इनकी जो जीवन प्रक्रिया थी उसमें बहुत बड़ा परिवर्तन आया। इन्होंने अपना घर छोड़ दिया। 29 वर्ष की अवस्था में जब इन्होंने घर छोड़ा तो इन्होंने अपनी वाइफ को नहीं बताया, ना ही अपने पुत्र को, किसी को इन्फॉर्म किए बगैर चन्ना और कंटक इन दोनों को लेकर के निकल गए। ऐसा कहते हैं कि जब ये बाहर निकले तो ये भटकते रहे पहले मगध के जंगलों में, और मगध के जंगलों में भटकते हुए इन्हें गुरु भी मिले। कौन से गुरु? तो दोस्तों इनके जो दो गुरु हैं उनका नाम पूछा जाता है। एक गुरु हुआ करते थे इनका जिनका नाम था अलारा कलमा, ये अलार कलाम भी लिखा हुआ मिलता है कई जगह, तो अलार कलमा। और दूसरे गुरु इनके हुआ करते थे जिनका नाम था रुद्रक रामपुत्र। इन दोनों लोगों ने गौतम बुद्ध के जीवन में बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और यह महत्वपूर्ण भूमिका आगे चल करके भगवान बुद्ध के समझ में परिवर्तित हुई। और ऐसा कहते हैं कि फिर इन्होंने 7 दिन की तपस्या की, और ये जो 7 दिन की तपस्या इन्होंने की थी, ये की थी इन्होंने बोध गया में। और ये जो बोध गया है आप सभी लोग जानते हैं, इसे बोध गया इसीलिए कहा जाता है क्योंकि महात्मा बुद्ध ने यहां पर अपना ज्ञान प्राप्त किया था। दूसरी बात, ये जो बोध गया है, बोध गया बिहार के अंदर है, और बिहार हमारे भारत का एक राज्य है जिसके बारे में आप सभी लोग जानते हैं। मजेदार सी बात यह है कि बौद्ध धर्म धीरे-धीरे जब फैला तो हमारे नॉर्थ ईस्ट में खूब फैला। नॉर्थ ईस्ट कहने का मतलब कि नेपाल के आगे तिब्बत में, तिब्बत से आगे चीन के कुछ भागों में, चीन से आगे वियतनाम और थाईलैंड जैसे इंडो चाइना देशों में भी, और ऊपर की तरफ जापान तक ये फैला। जापान निश्चित तौर पर आप सभी जानते हैं कि एक बहुत ही विकसित राष्ट्र है, और जापान ने उस समय पर लालू प्रसाद यादव जी को पहले सीएम बनने पर यह ऑफर दिया था कि चूंकि हमारे यहाँ का तीर्थ स्थल बोध गया आपके बिहार में है, आप हमें 3 साल के लिए बिहार दे दीजिए, हम बिहार को जापान बना देंगे। और हमारे लालू जी कहते हैं तुम 3 महीना के लिए हमको जापान दे दो, हम जापान को बिहार बना देंगे। तो Lalu ji is the great. बाकी आगे बढ़ते हैं। 7 दिनों की तपस्या इन्होंने बोध गया में की। ऐसा कहते हैं कि बोध गया में जब ये तपस्या कर रहे थे तो ये फाल्गु नदी के किनारे बैठे हुए थे। फाल्गु नदी को ही निरंजना नदी भी कहा जाता है, बिल्कुल। तो फाल्गु नदी के किनारे बैठ करके इन्होंने पीपल के पेड़ के नीचे, पीपल के पेड़ के नीचे तपस्या की और तपस्या करने के बाद इनको आत्मज्ञान की प्राप्ति हुई। दोस्तों बौद्ध धर्म में आत्मज्ञान को कहते हैं एनलाइटनमेंट को कहते हैं बोधित्व, और बोधित्व प्राप्त होने की जो अवस्था है उस अवस्था को कहते हैं निर्वाण। तो गौतम बुद्ध को या महात्मा बुद्ध को निर्वाण प्राप्ति कब हुई? तो याद रखिएगा, महात्मा बुद्ध को निर्वाण की प्राप्ति हुई है 35 वर्ष की उम्र में, क्योंकि 29 वर्ष की अवस्था में इन्होंने घर छोड़ा और 6 वर्ष तक इस प्रक्रिया में रहे, इस प्रक्रिया में रहे। तो आइए इन्हीं से जुड़े हुए कुछ प्रश्नों को हम लोग हल करना शुरू करें और बहुत अच्छे से हम लोग इस जानकारी को इकट्ठा करें। देखिए दोस्तों, आप सभी लोगों को टेंशन लेने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं। मैं आपको इसका पहला पार्ट जो है वो YouTube के नीचे कमेंट सेक्शन में पहला वाला कमेंट के रूप में दे दूंगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। आगे बढ़ते हैं। In which Buddhist council Sutta Pitaka and Vinaya Pitaka were compiled. Sutta Pitaka और विनय पिटक का संकलन कब किया गया था? Second council, third council, fourth council या फर्स्ट काउंसिल? और इसका सही आंसर है पहले वाले काउंसिल में। अब देखिए दोस्तों, जब जब भारत में कोई भी राजा जैन धर्म, बौद्ध धर्म की दीक्षा लेता था तो वह एक संगीति का आयोजन करता था। संगीति मतलब वो वास्तव में एक काउंसिल ऑर्गेनाइज करता था और उस काउंसिल के माध्यम से दुनिया भर को, पूरे देश को यह बताना चाहता था कि हाँ, मैंने जैन धर्म या बौद्ध धर्म की दीक्षा ली है। अब देखिए, मजेदार सी बात यह है कि पहली वाली काउंसिल में सुत्त पिटक और विनय पिटक को लिखा गया। अब राजाओं के दीक्षा लेने का क्रम है ये। राजाओं के दीक्षा लेने का क्रम मतलब राजा अपने आप को दीक्षा लेते हैं और राजा दीक्षा लेने के साथ-साथ अपने आप को इस बात पर जाहिर कर देते हैं कि हाँ, अब मैं ऑफिशियली, ऑफिशियली कहने का मतलब अब मैं इस धर्म को पूरी तरीके से मानता हूं। चलिए एक छोटी सी चर्चा को हम लोग यहां पर करते हैं। दोस्तों, पहली वाली जो बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी वो हुई थी चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में, जब महात्मा बुद्ध का इस जीवन से महापरिनिर्वाण हुआ तो राजगृह में ये चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में पहली वाली बौद्ध संगीति हुई। उस समय पर राजा हुआ करता था अजात शत्रु। जिस बौद्ध भिक्षु ने अजात शत्रु को बौद्ध धर्म की दीक्षा दिलाई थी दोस्तों, उसका नाम हुआ करता था महाकश्यप। और महाकश्यप के समय पर क्या-क्या हुआ था तो दोस्तों आप सभी लोगों ने अभी पढ़ा कि सुत्त पिटक और विनय पिटक लिखे गए। अभी मैं इनके ऊपर भी एक चर्चा करूंगा कि सुत्त पिटक और विनय पिटक वास्तव में हैं क्या।
याद। आगे बढ़ते हैं तो दूसरी वाली बौद्ध संगीति जो हुई वो इसी के 100 साल बाद हुई, तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में। और ये वाली जो बौद्ध संगीति हुई थी ये हुई थी वैशाली में। जैसा कि मैंने बताया, राजा हुआ करता था कालाशोक, और कालाशोक को कई बार काकवर्ण भी कहा जाता है। तो कालाशोक, और इस समय पर बौद्ध धर्म के वो भिक्षु जिन्होंने बौद्ध धर्म की दीक्षा दिलाई उनका नाम था सबकामी। ऐसा कहते हैं कि स्थिरवादिन में यह धर्म बटा था। इतना बहुत महत्वपूर्ण बात नहीं है जो दूसरी वाली बौद्ध संगीति में हुई हो। तीसरी बौद्ध संगीति हुई थी 250 ईस्वी पूर्व में, और ये बौद्ध संगीति हुई पाटलिपुत्र में। पाटलिपुत्र में उस समय पर राजा हुआ करते थे अशोक महान, और अशोक महान के समय पर उनको बौद्ध धर्म की दीक्षा दिलवाने वाले बौद्ध भिक्षु का नाम हुआ करता था मुगालीपुत्र तिस्स। और मुगालीपुत्र तिस्स के समय पर ही अभिधम्म पिटक को लिखा गया। दोस्तों, अभिधम्म पिटक का मतलब है मेटाफिजिक्स ऑफ बुद्धिज्म, कहते हैं बौद्ध धर्म का अध्यात्मवाद है ये। इसे कहते हैं बौद्ध धर्म का अध्यात्मवाद। और फिर चौथी चर्चा, और वो चौथी चर्चा है कि चौथी वाली बौद्ध संगीति कब हुई, तो ऐसा माना जाता है कि 78 ईस्वी में हुई। 78 ईस्वी कहने का मतलब तब राजा हुआ करते थे कनिष्क, और ये संगीत हुई थी कुंडलवन में। कुंडलवन कश्मीर में है, और यहाँ राजा थे जिनका नाम है कनिष्क। और कनिष्क राजा के समय पर ही यहाँ वासुमित्र जी ने कनिष्क को बौद्ध धर्म की दीक्षा दिलवाई थी, और कनिष्क जो राजा थे उसी समय पर यह बौद्ध धर्म हीनयान और महायान में बंट गया। हीनयान और महायान, इन पर हम चर्चा करेंगे अभी आगे चलकर। कई सारी ऐसी जानकारियां हम छोटे-छोटे शॉर्ट वीडियोस के माध्यम से आपको देते हैं। एक मिनट के शॉर्ट वीडियोस होते हैं। हमारे चैनल पर जाकर के शॉर्ट्स के सेक्शन में एक बार जाइए और मेरे द्वारा जितने भी शॉर्ट्स बनाए गए हैं उन्हें देखिए। आपको काफी कुछ अच्छी जानकारियां एक मिनट के अंदर मिलेंगी, जिन्हें आप वास्तव में 10-15 मिनट में सीख पाते हैं, वो आप एक मिनट के अंदर मेरे शॉर्ट्स के माध्यम से सीख सकते हैं। तो वो भी आपके लिए एक बहुत बढ़िया सा, अ, फंडा हो जाएगा, बहुत बढ़िया सा काम हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ एक बहुत अच्छी सी ट्रिक है जिसके माध्यम से मैं आप सभी लोगों को ये याद करवा दूंगा। चलिए, तो पहली ट्रिक, राजा महाराजा आजा, वैश्य सबका काल है, पटाओ मत आशिक, कुंवर जी कंगाल है। कुंवर जी कंगाल है। वैसे ये एक बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है और इस सिंपल सी ट्रिक से आप लोग सीख सकते हैं राजा महाराजा आजा वैश्य सबका काल है। तो राजा महाराजा आजा मतलब राजगृह अजात शत्रु महाकश्यप, तो राजा महाराजा आजा पहली वाली। वैश्य सबका काल है तो वैशाली कालशोक सबकामी दूसरी वाली। पटाओ मत आशिक, पाटलिपुत्र अशोक मतलब आशिक, मुगालीपुत्र तिस्स का मतलब मत। और चौथा है कुंवर जी कंगाल है, इसका मतलब कुंडलवन, कंगाल मतलब कनिष्क और जी मतलब वासुमित्र जी। तो इस तरह से आप इसे याद कर सकते हैं। ये एक बहुत ही खूबसूरत सी ट्रिक है जिसके माध्यम से आप ये पूरी चारों बौद्ध संगीतियों को याद कर सकते हैं। ये जो हम चर्चा कर रहे हैं दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं ये बुद्धिस्ट काउंसिल्स की हैं। बुद्धिस्ट काउंसिल्स को हम कहते हैं बौद्ध संगीतियां। तो बौद्ध संगीतियां या बुद्धिस्ट काउंसिल्स, ये आप लोगों ने समझा कि इस तरह से चार अलग-अलग भागों में बटी हुई हैं। वास्तव में इतनी जानकारी इकट्ठा करने के बाद आइए हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ करके चर्चा करते हैं कि गौतम बुद्ध को निर्वाण कहां पर मिला। अब गौतम बुद्ध के जीवन की बहुत सारी घटनाएं हैं जिन घटनाओं को हम लोग यहां पर पढ़ेंगे। जैसे कि गौतम बुद्ध जब अपने घर का त्याग करते हैं, जब उन्होंने गृह त्याग किया तो गृह त्याग को कहते हैं महाभिनिष्क्रमण, उसे कहते हैं महाभिनिष्क्रमण। ठीक है, जब उन्हें ज्ञान प्राप्ति हुई, जब उन्हें बोधित्व प्राप्त हुआ तो बोधित्व को कहते हैं निर्वाण प्राप्ति। जब महात्मा बुद्ध का देवलोक गमन हुआ, देवलोक गमन का अर्थ उन्होंने इस दुनिया को त्यागा, तो इस दुनिया को त्यागने में यह संसार त्याग को, संसार त्याग को हम कहते हैं महापरिनिर्वाण। जब उन्होंने पहला उपदेश दिया तो उनके पहले उपदेश को उनके जीवन में कहा जाता है धर्म चक्र प्रवर्तन।
धर्मचक्र प्रवर्तन, मेरे ख्याल से प्रवर्तन। इस तरह से ये बहुत सारे अलग-अलग फेजेस हैं। आप सभी को कमेंट करना है कि इनका साइन क्या है, इनका प्रतीक क्या है। जैसे मैं आपको प्रतीक के बारे में बताना चाहता हूं, जैसे धर्मचक्र प्रवर्तन है तो इसका प्रतीक है एक पहिया, व्हील। तो जब धर्मचक्र प्रवर्तन हुआ तो इन्होंने पहला उपदेश कहां दिया? तो इन्होंने पहला उपदेश दिया था सारनाथ में, और सारनाथ में इन्होंने पहला उपदेश दिया था पांच शिष्यों को, पांच शिष्यों को पहला उपदेश दिया था। तो यह पॉइंट भी आपके लिए याद होना चाहिए। वास्तव में आगे बढ़ें तो गौतम बुद्ध को निर्वाण कहां प्राप्त हुआ था? तो याद रखिए निर्वाण उन्हें प्राप्त हुआ था बोध गया में। निर्वाण का मतलब भी आप लोग समझ गए हैं। निर्वाण का मतलब बोधित्व की बात कर रहा हूं मैं, यानी कि एनलाइटनमेंट की बात कर रहा हूं मैं। एनलाइटनमेंट, बोधित्व। Gautam Buddha delivered his first sermon at which of the following places? कौन से स्थान पर उन्होंने पहली बार उपदेश दिया था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही आपको बताया, Sarnath. Which state is called as the cradle of Buddhism? Cradle of Buddhism मतलब बौद्ध धर्म का पालना किसे कहा जाता है? और इसका सही उत्तर होगा बिहार। बिहार को कहेंगे बौद्ध धर्म का पालना, याद रखिएगा। आगे चलें तो which are the five holy vows of Jainism? Jainism के पांच पवित्र प्रतिज्ञाएं कौन-कौन सी हैं? अब ये ही बहुत मजेदार सी बात है दोस्तों, अहिंसा, सत्य, आस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य, यानी कि ये पहला वाला ही ऑप्शन आप लोगों के लिए सही है। आइए मैं आपको बता देता हूं। पहला यहां पर है सत्य, दूसरा यहां पर है अहिंसा, तीसरा है यहां पर आस्तेय, चौथा यहां पर है अपरिग्रह और पांचवा यहां पर है ब्रह्मचर्य। देखिए दोस्तों, जब आप चर्चा करोगे इन सभी की तो सत्य का मतलब होता है ऑलवेज स्पीक ट्रुथ, अहिंसा का मतलब होता है नॉन वायलेंस, और नॉन वायलेंस का मतलब ये नहीं है non violence intentional non violence होनी चाहिए। अब आप ये सोच रहे होंगे इंटेंशनल नॉन वायलेंस का मतलब क्या? विचारों में भी कभी हिंसा ना हो, विचारों में भी कभी ऐसा ना सोचें आप कि किसी को मार देंगे।
और वास्तव में नॉन वायलेंस यानी विचारों में भी कभी हिंसा ना आना, ऐसा पालन कर पाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि हमारे आसपास हो रही गतिविधियों को देखते हुए कई बार हमें लगता है कि अगर हम इस गतिविधि में होते तो शायद अपना आपा खो बैठते। परंतु फिर भी अगर उस समय पर आप अपने चित्त को शांत रख सकते हैं तो वो चित्त को शांत रखने वाली स्थिति का नाम है नॉन वायलेंस, वो भी इंटेंशनल यानी कि विचारात्मक अहिंसा। आस्तेय का मतलब होता है नॉन स्टीलिंग, किसी प्रकार की चोरी न करना। अपरिग्रह का मतलब होता है किसी प्रकार की संपत्ति न रखना, non possession of properties, non possession of properties, किसी प्रकार की संपत्ति न रखना। और फिर आता है ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य का मतलब होता है दोस्तों कॉन्टिनेंस, कॉन्टिनेंस या इसे कहेंगे सेलिबेसी। ऐसा करने वाले लोग बहुत कम हैं दोस्तों। सत्य, अहिंसा, आस्तेय और अपरिग्रह, ये तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ स्वामी ने दिया था। तेईसवें तीर्थंकर जो हुआ करते थे उनका नाम था पार्श्वनाथ स्वामी, और पार्श्वनाथ स्वामी के द्वारा दिए हुए ये चार वोज हैं, लेकिन ये पांचवा जो है ये चौबीसवें तीर्थंकर द्वारा दिया गया। और दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर हुआ करते थे महावीर स्वामी। तो ये जो ब्रह्मचर्य है ना, ब्रह्मचर्य का पालन कर पाना बड़ा मुश्किल है अपने आप से, और ब्रह्मचर्य के पालन को किसने दिया है तो ये चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी ने दिया है। ठीक, तो यहां आप लोग इतनी सारी जानकारियां वैसे ही इकट्ठा कर चुके हैं, truth, non violence, non stealing, non possession of properties और कॉन्टिनेंस या जिसे कहते हैं सेलिबेसी। पर देखिए बड़ी मजेदार सी बात यह है कि आगे बढ़े हम लोग तो हमें आ, मिलेगा कि in which Jain council twelve angas were compiled, किस जैन सभा में बारह अंगों का संकलन किया गया। तो वैसे इसका सही उत्तर हो जाएगा पहली जैन काउंसिल में ही। अब देखिए दोस्तों, जो जैन संगीतियां हैं वो दो ही हैं जिनके बारे में हम पढ़ते हैं, जैन काउंसिल या इन्हें हम कहते हैं जैन संगीति, और ऐसी दो ही जैन संगीतियां हैं। पहली वाली जो जैन संगीति है वो कब हुई थी, तो वो हुई थी 300 ईस्वी पूर्व में, और 300 ईस्वी पूर्व में ये जैन संगीति हुई थी पाटलिपुत्र में। इस जैन संगीत में दीक्षा लेने वाले राजा का नाम हुआ करता था चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य। और यहां पर जो व्यक्ति ने दीक्षा दिलवाई थी उनका नाम था स्थूलभद्र, इन्हें स्थूलभद्र कहा जाता है। दोस्तों, ये स्थूलभद्र भद्र ये जैन धर्म के बड़े ही प्रमुख गुरु हैं, क्योंकि स्थूलभद्र के ही जितने फॉलोअर्स हैं, इन्हीं को मानने वाले जो लोग हैं वही श्वेतांबर जैनी हैं। ये बात आप याद रखें। दूसरी वाली जो बौद्ध काउंसिल, जो जैन काउंसिल हुई थी, वो हुई थी 612 ईस्वी में, और ये जो काउंसिल हुई ये हुई थी गुजरात में, वल्लभी में, और देवर्धि क्षमाश्रमण इसमें प्रमुख थे। उनका नाम था देवर्धि क्षमा श्रमण। देवर्धि क्षमाश्रमण। आगे बढ़ते हैं तो एक और चर्चा, इनमें से कौन सी बौद्ध संगीत में हीनयान एवं महायान में ये धर्म दो हिस्सों में बटा? तो दोस्तों इसका सही उत्तर आप सभी लोग जानते हैं कि ये चौथी वाली बौद्ध संगीति है। और इसमें भी बड़ी मजेदार सी बात बताता हूं आपको। देखिए, जब हम हीनयान की बात करते हैं तो हीनयान के अंदर ही एक और शाखा है, और ये बौद्ध धर्म की सबसे ज्यादा साफ और पवित्र शाखा मानी जाती है। इसे कहते हैं थेरवाद। थेरवाद। और जो ये महायान है, इस महायान के अंदर एक शाखा है, और महायान के अंदर जो शाखा है उसे अगर आप लोग समझें तो उस महायान के अंदर वाली शाखा को हम लोग कहते हैं वज्रयान। और ये वज्रयान अजीब किस्म की शाखा है यार। वज्रयान, जो वज्रयानी है वो वज्रयानी बड़े ही सुपरस्टिशियस हैं, बड़े अंधविश्वासी किस्म के लोग हैं, और ये लोग पता नहीं दुनिया भर की अलग-अलग चीजों में विश्वास करते हैं जो वास्तव में एक सामान्य व्यक्ति द्वारा कभी भी स्वीकार नहीं की जा सकती। हम और आप मिलकर के जिस चीज को एक्सेप्ट ना कर पाएंगे, जो महायान के अंदर वज्रयानी है, वज्रयानी उन चीजों पर विश्वास रखते हैं। मैं आपको छोटी सी एक चर्चा के तौर पर बता देता हूं। वज्रयानी लोग ऐसे होते हैं जो विश्वास करते हैं कि इन्हें सेक्स करने के लिए हर बार एक वर्जिन लड़की चाहिए। ऐसे टाइप से बहुत सारे इनके अंधविश्वास हैं जिन अंधविश्वासों पर इनका विश्वास है। परंतु आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ करके हम लोग चर्चा करते हैं who was the author of Kalpasutra. Kalpasutra के लेखक कौन थे? तो दोस्तों कल्पसूत्र के लेखक भद्रबाहु, महावीर स्वामी, महात्मा बुद्ध या पार्श्वनाथ, और इसका सही उत्तर हो जाएगा भद्रबाहु। भद्रबाहु ने कल्पसूत्र लिखी है और इसमें सभी जैन तीर्थंकरों की सभी जैन तीर्थंकरों की जीवनी लिखी गई है, यानी कि बायोग्राफी लिखी गई है। तो ये पॉइंट भी आप सभी लोगों को याद रखना है कि जैन तीर्थंकरों की जीवनी के बारे में हमें कहां मिलता है, तो वो है कल्प सूत्र के अंदर। अब आगे चलते हैं कि एक और चर्चा है हमारे पास, Jain architectural piece the statue of Gommateshwara is located in. एक जैन धर्म के एक जैन धर्म के बहुत ही इंपॉर्टेंट टेंपल की बात कर रहे हैं, स्टैच्यू ऑफ गोमतेश्वर की, ये कहां पर है? और अभी मैं इससे ही जुड़ी हुई एक चर्चा करना चाहूंगा। इससे जुड़ी हुई चर्चा के अंदर बात यह है कि यह है कर्नाटक में, और गोमतेश्वर मंदिर बड़ा ही महत्वपूर्ण मंदिर है। गोमतेश्वर मंदिर में जो आपको प्रतिमा मिलेगी, वो प्रतिमा या स्टैच्यू की बात कर रहा हूं मैं। कई बार आप लोग प्रतिमा शब्द को उल्टा ले लेते हैं, तो प्रतिमा नहीं मिलेगी, स्टैच्यू वाली प्रतिमा मिलेगी यहां पर। और प्रतिमा मिलेगी यहां पर भगवान बाहुबली की। बाहुबली भगवान है, और बाहुबली भगवान ये पहले तीर्थंकर ऋषभदेव स्वामी के बेटे हैं। और ऋषभदेव स्वामी के बेटे बाहुबली भगवान, बहुत लंबी सी मूर्ति है इनकी, और बहुत लंबी सी मूर्ति, बहुत लंबी सी स्टैचू में इसका किया जाता है महामस्तकाभिषेक। जैसे कि हम शिवजी का अभिषेक करते हैं, और शिवजी का हम जो अभिषेक करते हैं, जलाभिषेक करते हैं, रुद्राभिषेक करते हैं, वैसे ही ये जो बाहुबली भगवान है यहाँ गोमतेश्वर मंदिर में महामस्तकाभिषेक किया जाता है। महामस्तकाभिषेक किया जाता है। तो यह भी आपको याद रखना है। फिलहाल इससे जुड़ी हुई बातों को मैं अभी और आगे चल करके जानकारी के रूप में शेयर करता हूं आपके साथ। दोस्तों, जैन धर्म वास्तव में दो हिस्सों में बट गया। जैसे हीनयान और महायान दो हिस्से हैं बौद्ध धर्म के, वैसे ही जैन धर्म के भी दो हिस्से बने। और ऐसा कहा जाता है कि जब चंद्रगुप्त मौर्य शासन कर रहे थे, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के दौरान ही एक बार मगध में अकाल पड़ा। तो जब अकाल पड़ा तो उस समय पर भद्रबाहु, जिन्होंने कल्पसूत्र की रचना की है, उनके साथ चंद्रगुप्त मौर्य मिलकर चले गए कर्नाटक में श्रवण बेलगोला नाम की एक जगह पर। और कर्नाटक में जब ये श्रवण बेलगोला पहुंचे तो इन्होंने वहां पर सल्लेखना कर लिया। सल्लेखना एक शब्द है, सल्लेखना का मतलब होता है भूखे रह करके प्राण त्याग देना। फास्टिंग के प्रोसेस में अपने प्राण को त्यागना कह, कहलाता है सल्लेखना करना। तो दोस्तों कर्नाटक में श्रवण बेलगोला में चंद्रगुप्त मौर्य ने कर लिया सल्लेखना और फिर वही गोमतेश्वर के मंदिर और बाकी सबकी स्थापना। नॉर्थ इंडिया की अगर हम लोग बात करें तो नॉर्थ में उस समय पर बचे भद्रबाहु के ही शिष्य जिनका नाम था स्थूलभद्र। अब दोस्तों वास्तव में अगर फॉलोवर्स की बात की जाए तो भद्रबाहु के जो भी फॉलोवर्स हैं वो सभी कहलाए दिगंबर जैनी, उनको हम दिगंबर जैन कहते हैं। और जितने भी स्थूलभद्र के फॉलोवर नॉर्थ में कहलाए उनको हम श्वेतंबर जैन कहते हैं, उन्हें कहा जाता है श्वेतंबर जैन। श्वेतंबर और दिगंबरों में वैसे तो अंतर यह है कि दिगंबर जैन थोड़ा सा हार्ड प्रैक्टिस करते हैं, यानी कि ये नेकेड भी रहते हैं और नेकेड मतलब कि ये अपने शरीर पर वस्त्र धारण नहीं करते। श्वेतंबर जो है ये सफेद वस्त्र धारण करते हैं और ये सफेद वस्त्र धारण करने की वजह से ही श्वेतंबर हैं। बाकी श्वेतंबर जैनों के पालन करने की परंपरा में और दिगंबर जैनों की पालन करने की परंपरा में भी थोड़ा-थोड़ा अंतर है। और एक बहुत और अलग सी बात अगर हम लोग समझें तो हम पाएंगे कि जो श्वेतंबर जैन हैं वो ये विश्वास करते हैं कि उन्नीसवें, विश्वास है इनका कि उन्नीसवें तीर्थंकर जिनका नाम था मल्लीनाथ जी, इनका ये मानना है श्वेतंबरों का कि मल्लीनाथ जी वास्तव में एक फीमेल तीर्थंकर थे। फीमेल कहने का मतलब कि एक स्त्री थे, क्योंकि इनका नाम मल्लीबाई से लिया गया है, इनका नाम लिया गया है मल्लीबाई से। जबकि दिगंबर ये मानते हैं कि सभी तीर्थंकर, सभी तीर्थंकर मेल, यानी कि सभी तीर्थंकर पुरुष थे, कोई भी तीर्थंकर स्त्री नहीं थी। तो ये एक बहुत बेसिक सा प्रश्न बन जाता है, कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है कि श्वेतंबरों के हिसाब से कौन से नंबर के तीर्थंकर फीमेल माने जाते हैं। आप सभी को बताना है कि मल्लीनाथ जी जो थे वो एक फीमेल तीर्थंकर, ऐसा श्वेतंबर मानते हैं, दिगंबर नहीं मानते। दिगंबर सभी को पुरुष ही मानते हैं, किसी को, है ना, किसी को भी वो <coughs> फीमेल नहीं मानते। आइए एक जानकारी, Kanishka was the patron of which sect of Buddhism?
तो कनिष्क कौन से सेक्ट का, कौन से सेक्ट का उपासक हुआ करता था? तो कनिष्क दोस्तों याद रखिएगा महायान सेक्ट का। महायानों के बारे में बौद्ध धर्म में एक खास बात यह है कि महायान लोग जो थे ये मूर्ति पूजा पर विश्वास रखते थे और आज भी पूरे विश्व में इसी तरह के, पूरे विश्व में इसी तरह के बौद्धिस्ट पाए जाते हैं। हिनयान जो हैं, हिनयान मूर्ति पूजा पर विश्वास नहीं करते, ये प्रतीकों की पूजा करते हैं, प्रतीकों की पूजा और मूर्ति पूजा नहीं करते, मूर्ति पूजा नहीं करते। वैसे आप लोगों को अगर कहीं देखने हो इस तरह के हिनयान, तो ये हिनयान बुद्धिस्ट आपको मिलेंगे सेलोन में। सेलोन दोस्तों आज श्रीलंका के नाम से जाना जाता है, पर पहले इसे सेलोन कहा जाता था। और ये जो सेलोन स्टेट है उसके बारे में आ, ये जानकारी आपको होनी चाहिए कि अशोक के पुत्र और पुत्री, अशोक ने जब बौद्ध धर्म की दीक्षा ली तो अशोक ने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए महेंद्र व संघमित्रा, महेंद्र इनके पुत्र का नाम था, संघमित्रा इनकी पुत्री का, तो अशोक के पुत्र और पुत्री ये श्रीलंका गए थे और श्रीलंका में दो ग्रंथ भी लिखे गए हैं, जे जिनमें से एक ग्रंथ का नाम है दीपवंश और दूसरे ग्रंथ का नाम है महावंश। ये दीपवंश और महावंश ये दोनों सेलोनीज स्क्रिप्चर्स हैं। कहने का मतलब ये श्रीलंका के धर्म ग्रंथ हैं जिनमें बौद्ध धर्म के बारे में हमें जानकारी मिलती है। तो दोस्तों श्रीलंका में हिनयान शाखा के उपासक आपको मिलेंगे। महेंद्र और संघमित्रा द्वारा फैलाया गया ये बौद्ध धर्म आज भी श्रीलंका के अंदर मिलता है। सेलोनीज स्क्रिप्चर्स यानी कि दीपवंश और महावंश में आपको जानकारी मिलती है कि बिंबिसार के सौ पुत्र हुआ करते थे और बिंबिसार के सौ पुत्रों में से अशोक ने निन्यानवे को मार दिया था, अंठानवे को मार दिया था, सबसे छोटे वाले तिस्स को बचा दिया था। ऐसी एक जानकारी अशोक के बारे में इन दीपवंश और महावंशों से मिलती है। आइए इससे जुड़े हुए और भी फैक्ट्स को हम लोग जानें तो हमें और भी जानकारी मिलेगी। Under whose leadership Jainism spread in South India? तो भाई इसका सही उत्तर होगा भद्रबाहु। भद्रबाहु ने ही साउथ इंडिया में दिगंबर जैन शाखा को फैलाया। आप देखें कि पूरी दुनिया में जितने भी धर्मों को आप पढ़ेंगे वो धर्म दो दो भागों में जरूर डिवाइड हुए। जैसे आप क्रिश्चियनिटी को पढ़ते हैं तो उसमें रोमन कैथोलिक्स अलग हैं और प्रोटेस्टेंट अलग हैं। आप इस्लाम को पढ़ते हैं तो उसमें से शिया अलग है और सुन्नी अलग है। आप बौद्ध को पढ़ते हैं तो उनमें हीनयान अलग, महायान अलग। आप जैन को पढ़ते हैं उनमें श्वेतांबर अलग, दिगंबर अलग। हिंदू धर्म में भी ऐसा ही था। हिंदू धर्म में भी शैविज्म और वैष्णविज्म के उपासक अलग अलग हुआ करते थे, लेकिन धन्य है यहाँ के राजाओं का कि उन्होंने उनको अलग होने ही नहीं दिया। सबके मंदिर बनाए और सबके मंदिरों में सब जाने लगे। तो वास्तव में शैव परंपरा को मानने वाले लोगों को वैष्णव परंपरा से कोई दिक्कत नहीं थी और वैष्णव परंपरा को मानने वाले को शैव परंपरा के साथ कोई दिक्कत नहीं थी। इस तरह से आना जाना एक तरह से संस्कृति को मिलाने का कार्य कर गया। आगे बढ़े तो एक और प्रश्न है हमारे पास, Where was the first conference of Jainism organised? तो मैंने कहा अभी आपको कि उस समय पर हुआ करते थे एक राजा चंद्रगुप्त मौर्य, और चंद्रगुप्त मौर्य के समय पर स्थूलभद्र ने पाटलिपुत्र में ये ऑर्गेनाइज की थी। The core of Jainism philosophy is called. Jainism philosophy का जो कोर है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? अनेकांतवाद, एकवाद, द्वैतवाद या अद्वैतवाद? तो वास्तव में अगर आप पढ़ेंगे तो इसे अनेकांतवाद कहते हैं, जिसको हम लोगों ने अभी स्यादवाद के बारे में भी जानने की कोशिश की। अद्वैतवाद या अद्वैत वेदांत फिलॉसफी जो है ये आदि गुरु शंकराचार्य की फिलॉसफी है। आदि गुरु शंकराचार्य की फिलॉसफी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे चल करके एक और प्रश्न है जिस पर हम लोग चर्चा करेंगे और वो ये है, Who was the second Tirthankar of Jain? जैनों के दूसरे तीर्थंकर कौन हुआ करते थे? तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा अजीतनाथ स्वामी दूसरे तीर्थंकर हुआ करते थे। Priyadarshan, the daughter of Mahavir Swami was married to whom? तो उनका नाम हुआ करता था अन्नोज प्रियदर्शिनी, और अन्नोज प्रियदर्शिनी जो थी उनकी शादी किसके साथ हुई थी? तो दोस्तों याद रखिएगा जमाली के साथ। ये जमाली जो थे ये महावीर स्वामी के पहले शिष्य थे। महावीर स्वामी के पहले शिष्य, तो मतलब ससुर जी के पहले शिष्य अगर कोई बने तो वो दामाद जी, ये आपको याद रखना है। महावीर स्वामी के पहले शिष्य हैं उन्हीं के दामाद जमाली। तो आइए महावीर स्वामी के बारे में थोड़ी एक चर्चा कर लें, जिस पर थोड़ा विवाद भी है, वह भी हम लोग यहां पर देख, देख लेंगे। जब आप वर्धमान महावीर के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों आप पाएंगे कि महावीर स्वामी में हम लोग चर्चा करेंगे सबसे पहले इनके जन्म की। इनका जन्म ऐसा बताया जाता है कि हुआ था 599 ईस्वी पूर्व में, और इनकी इनका देवलोक गमन हुआ था 527 ईस्वी पूर्व में। एक तो ये फैक्ट भी है कि इनका जन्म और इनकी जो आ, इनका जो देहावसान है वो दोनों ही कहा जाता है 599 बीसी और 527 बीसी। साथ ही साथ इनके जन्म की एक और चर्चा है जो इतिहास में हमें मिलती है, वो है 540 ईस्वी पूर्व में इनका जन्म हुआ और चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में इनकी, इनका इस दुनिया से देवलोक गमन हुआ। तो जब जन्म ये बताया जाता है कि 599 ईस्वी पूर्व में हुआ, तो ऐसा मानते हैं कि इनका संसार त्याग, इनका संसार त्याग हुआ था 527 ईस्वी पूर्व में। और जब यह चर्चा की जाती है कि इनका जन्म हुआ था 540 ईस्वी पूर्व में, तो ऐसा माना जाता है कि इनका संसार त्याग हुआ था चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में। वैसे ये बड़ा ही डिस्कशन का सब्जेक्ट है, क्योंकि इनका जन्म जो हुआ था दोस्तों, तो इनका जन्म आप सभी लोग जानते हैं कि इनका जन्म कहाँ हुआ था। तो इनका जन्म हुआ था वैशाली में, एक जगह हुआ करती थी जिसे हम लोग कहते थे कुंडल ग्राम। तो दोस्तों ये पॉइंट भी आपको याद होना चाहिए कि कुंडल ग्राम वैशाली में इनका जन्म हुआ था और जो इनका देवलोक गमन हुआ वो हुआ था पावापुरी। और पावापुरी जो है, पावापुरी कहाँ है तो याद रखिएगा पावापुरी भारत में है, मतलब बिहार में ही है पावापुरी, ठीक। अब देखिए बड़ी मजेदार सी बात यह है यहाँ पर कि अगर आप कुछ इतिहासकारों की माने, जैसे रामशरण शर्मा हैं, रामशरण शर्मा के अलावा कुछ और इतिहासकार हैं, तो वो ये मानते हैं कि यहाँ पे 540 ईस्वी पूर्व और ये चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व वाला सही है। आर एस शर्मा जैसे इतिहासकार इसको सही मानते हैं इसको, परंतु अगर आप विकीपीडिया वगैरह पर डेटा देखोगे तो विकीपीडिया पे ऊपर वाला डेटा माना जाता है। मेरा जो आप लोगों से एक विशेष रिक्वेस्ट है वो ये है कि आप ये मान करके चलिएगा कि उनका जन्म और उनका संसार त्याग चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व ही माने, इससे ज्यादा है ना, इस पर आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आ, फिर आते हैं इनके ऊपर कि इन्हें और क्या कहा जाता था। तो जैसे इनके बचपन का नाम पूछा जाता है कई बार, तो इनके बचपन का नाम ऐसा कहते हैं कि हुआ करता था वर्धमान, वर्धमान। और देखिए इनके जो पिता थे, इनके पिता का नाम हुआ करता था सिद्धार्थ। और ये सिद्धार्थ का गौतम बुद्ध के बचपन वाले नाम से कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ नाम समान है, बाकी कुछ नहीं। ये कौन से गण के मुखिया हुआ करते थे? तो याद रखिएगा नात्रिक गण के मुखिया, ऐसा कहते हैं कि नात्रिक गण के मुखिया हुआ करते थे ये। इनकी माता जी जो थी, इनकी माता का नाम क्या था? तो इनकी माता का नाम हुआ करता था त्रिशला। ये भी पॉइंट याद रखें। इनकी जो बेटी थी, अच्छा इनकी जो पत्नी थी उनका नाम क्या था? तो इनकी पत्नी का नाम था यशोदा। इनकी जो बेटी थी पुत्री, पुत्री का नाम हुआ करता था अन्नोज प्रियदर्शिनी, अन्नोज प्रियदर्शिनी। और जो इनके दामाद थे उनका नाम हुआ करता था जमाली। और जैसा कि मैंने कहा, ये पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने महात्मा महावीर स्वामी की बातों की आइडियोलॉजी को फॉलो करना शुरू कर दिया था। तो यहां आप लोगों को ये याद हो जाएगा ऐसे। तो ये थोड़ा सा महावीर स्वामी के बारे में एक इंफॉर्मेशन है, उस इंफॉर्मेशन को आप लोग थोड़ा सा यहां पर स्क्रीनशॉट लेकर के लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और बहुत सारी चर्चाएं करते हैं जो कि हमें अभी आगे चल करके और भी करनी है। दोस्तों, जब हम जब हम इतने जैन धर्म और बौद्ध धर्म को पढ़ते हैं तो यहाँ पर कुछ फैक्ट जिनके बारे में जैन धर्म और बौद्ध धर्म बात करते हैं, वहां पर थोड़ा जरूर हमें चर्चा करनी है। देखिए, बौद्ध धर्म के बारे में बौद्ध धर्म के बारे में जब हम पढ़ना शुरू करते हैं ना दोस्तों, तो ये बौद्ध धर्म एक ऐसा धर्म है जो चार नोबल ट्रुथ के बारे में बात करता है। और चार नोबल ट्रुथ क्या है? चार नोबल ट्रुथ हैं दुख, दुख समुदय, दुख निरोध और दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। तो अब ये number one, number two, number three and number four. वास्तव में ये दुख, दुख निरोध, दुख समुदय या दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा क्या है? दुख का मतलब है the world is full of sorrow, संसार दुखों से भरा पड़ा है, the world is full of sorrow. दूसरा दुख समुदय, इसका मतलब है every sorrow has a cause, यानी कि हर दुख का कोई ना कोई कारण है। दुख निरोध का मतलब है सॉरो कैन बी स्टॉप्ड, दुख को खत्म किया जा सकता है, ये है चांसेस। और दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा का मतलब यह है path leading to the cessation of sorrow, cessation of sorrow. तो path leading to the cessation of sorrow, ये एक ऐसी चर्चा है दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा की जो कि बौद्ध धर्म के चार बेसिक चार नोबल ट्रुथ्स में आती है। बौद्ध धर्म से संबंधित एक और फैक्ट है दोस्तों, एक राजा हुआ करते थे हिंद यूनानी शासक, एक इंडो ग्रीक किंग हुआ करते थे, एक हिंद यूनानी शासक, उनका नाम था मीनांडर। नाम हुआ करता था दोस्तों मीनांडर। और जब मीनांडर ने एक बार एक बौद्ध भिक्षु नागसेन के साथ अपनी चर्चा की तो इनके पूरे दिमाग का मिलिंद पान्हो हो गया। अब आप सोचें कि इनके दिमाग के मिलिंद पान्हो को मैं क्यों दर्शा रहा हूं। तो दोस्तों एक छोटी सी चर्चा आप सुने जो हिंद यूनानी राजा मीनांडर और बौद्ध भिक्षु नागसेन के बीच हुई थी। बौद्ध भिक्षु नागसेन जाकर के बैठे तो हिंद यूनानी शासक ने औपचारिकता में ही पूछ लिया कि बताइए गुरुदेव आप कहां से आए हैं। नागसेन ने पूछा कि मेरी छोड़ो, अपना बताओ कि आप कहां से आए हो। मीनांडर ने कहा वही जो सबका पथ होता है, ऊपर वाले ने बनाया और ऊपर वाले के बनाने के बाद हम नीचे आ गए। मीनांडर को कहा गया जो रास्ता बीत गया वो तो गत है और जो रास्ता आया ही नहीं वो अनागत है, और जो रास्ता बीत गया है और आया नहीं है ऐसा हो नहीं सकता, और जो रास्ता ना तो आया है ना तो नहीं आएगा ऐसा सोचा भी नहीं जा सकता। तो आप बताइए वास्तव में आप कौन से रास्ते से इस दुनिया में आए? और जब ऐसी बात नागसेन कहेंगे तो मीनांडर के पास कोई और ऑप्शन ही नहीं बचेगा सिवाय गुरु के चरणों में नतमस्तक हो जाने के। तो मीनांडर और नागसेन, नागसेन एक बौद्ध भिक्षु हैं, एक बुद्धिस्ट मॉन्क हैं। इन दोनों के बीच में जो चर्चा हुई है दोस्तों मीनांडर और नागसेन की, वो आपको याद रखना है। मीनांडर और नागसेन की जो चर्चा है वो कहाँ लिखी हुई है? तो वो लिखी हुई है मिलिंद पान्हो में। कहाँ चर्चा लिखी हुई है? मिलिंद पान्हो। और ये बौद्ध धर्म का एक बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ भी है। इसके अलावा दोस्तों बौद्ध धर्म में त्रिपिटक हैं पाली भाषा में लिखे हुए, तो इनका भी नाम आपको याद होना चाहिए, त्रिपिटक। और ये जो त्रिपिटक हैं, ये त्रिपिटक में एक है जिसे कहते हैं सुत्त पिटक, दूसरा है जिसे कहते हैं विनय पिटक, और तीसरा है जिसे कहते हैं अभिधम्म पिटक।
अभिधम्म पिटक। सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक में सुत्त पिटक वास्तव में मोरल टीचिंग के बारे में बताते हैं कि कैसे नैतिकता का पाठ पढ़ाया जाता है। तो ये मोरल नॉलेज के बारे में। विनय पिटक एक ऐसी शाखा है जो बताती है कि आप कैसे जो भिक्षु हैं उनके लिए रूल्स बनाएंगे, रेगुलेशंस बनाएंगे। तो विनय पिटक में भिक्षुओं के लिए रूल्स और रेगुलेशंस हैं। और अभिधम्म पिटक एक ऐसी शाखा है जिसके अंदर मेटाफिजिक्स है, है ना, जिसके अंदर मेटाफिजिक्स है, यानी बौद्ध धर्म का अध्यात्मवाद वास्तव में इसके अंदर लिखा हुआ है। तो दोस्तों यहां पर बौद्ध धर्म के अंदर की कुछ ये बातें हैं जिन्हें आप लोगों को थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा, भूलना नहीं है। आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ करके हम लोग पाएंगे कि जो चंद्रगुप्त मौर्य एवं उनसे जुड़ी हुई कहानियां हैं, यानी मौर्य वंश और गुप्त वंश। तो मौर्य वंश और गुप्त वंश के बारे में क्यों ना एक अगला चैप्टर ला करके उसको क्लियर किया जाए, और ये चैप्टर जल्दी ही हम लोग लेकर के आएंगे आपके सामने। तो आज ancient history का ये जो पार्ट टू है, आप सभी लोगों को कैसा लगा एक बार वीडियो के पूरा हो जाने के बाद कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ मैं आप सभी को ये कहना चाहता हूं कि अगर आप में से किसी ने अभी तक अड्डा 24/7 ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो एक बार फटाफट ऐप डाउनलोड कर लो। देखो होता क्या है कि ऐप डाउनलोड करेंगे तो ऐप से मैं आपको सभी पीडीएफ्स दे सकता हूं। दोस्तों आप पाइए ऐप को हमारे कमेंट सेक्शन पर लगी हुई सबसे पहली वाली लिंक से, जो कमेंट सेक्शन में सबसे पहली वाली लिंक लगी हुई है दोस्तों, उसमें से पाओ आप ऐप डाउनलोड करने की लिंक, और ऐप डाउनलोड करने की लिंक पर क्लिक कीजिए। ऐप डाउनलोड करने की लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप, क्लिक करने के बाद सीधे आप पहुंच जाएंगे गूगल प्ले स्टोर पर। गूगल प्ले स्टोर पर पहुंचेंगे तो वहीं पर जाकर के ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, और मैं आप सभी लोगों को शेयर कर दूंगा सारी की सारी इंफॉर्मेशन कि कैसे ऐप को आप चलाएंगे और आपको ये मिलेगा हमारा पीडीएफ। देखिए दोस्तों सिंपल सी बात है, जब आप ऐप डाउनलोड करेंगे ना तो ऐप डाउनलोड करने के बाद ऐप डाउनलोड करने के बाद आप पहुंच जाएंगे ये पहले वाले होम पेज पर अपना रजिस्ट्रेशन करने के बाद। तो आप देखिए कि ये जो होम पेज है आपका, इसमें ऊपर नेशनल एग्जाम में एसएससी सेलेक्ट कर लीजिएगा। एसएससी सेलेक्ट करने के बाद सीधे पहुंचिएगा, ये देखिए होम है, कम्युनिटी है, माई कंटेंट है, स्टोर है। इसमें कम्युनिटी पर जाइएगा, ये जो कम्युनिटी है, जैसे ही कम्युनिटी पर जाएंगे ना, कम्युनिटी पर जाते ही आपको एक ऑप्शन आएगा यहां पर all post your group explore group. तो आप पहुंचिएगा इसमें एक्सप्लोर ग्रुप ऑप्शन में।
ऐप डाउनलोड होने के बाद और जैसे ही आप ये एक्सप्लोर ग्रुप ऑप्शन में पहुंचेंगे ना, एक्सप्लोर ग्रुप ऑप्शन के अंदर ही आपको एक ग्रुप मिलेगा GS by Navdeep sir. जैसे मैंने ancient history part 1 पढ़ाया था 28 मई को, उसका सेशन का लिंक और पीडीएफ भी शेयर किया हुआ है यहाँ पे। वैसे ही ancient history का पार्ट 2 आज सेशन की लिंक और पीडीएफ के साथ मैं आपको शेयर कर दूंगा, सारी जानकारियां आपको मिल जाएंगी। साथ ही साथ मैं आप सभी को ये इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं दोस्तों कि अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं SSC CHSL exam की, तो सीएचएसएल के लिए हम आपके लिए लेकर के आए हैं एकदम प्रिपरेशन करने वाला बैच। आपको बस गूगल पर जाना है, गूगल पर जाने के बाद अड्डा 24/7 सर्च करना है। दोस्तों अड्डा 24/7 में आप पाएंगे कि यहाँ ऑल कोर्सेज पर पहुंचिए। ऑल कोर्सेज पर पहुंचने के बाद एसएससी चूज करिए और एसएससी के सामने आपको सीएचएसएल दिखेगा। दोस्तों यहाँ एक तो हमारे विवेक पांडे सर का ए टू जेड कंप्यूटर का स्पेशल बैच है, दूसरा यहाँ पे प्रतिभा मैम का पेनेशिया, ये एक इंग्लिश का बैच है, और एकलव्य 2.0। जब आप एकलव्य 2.0 को यहाँ इनरोल करने जाएंगे, 700 घंटे की क्लासेस और 52 ई बुक्स मिलते हैं। यानी इस बैच का क्या-क्या फीचर है दोस्तों, 700 घंटे की इंटरैक्टिव लाइव क्लास हम आपको देंगे। इसके अलावा टॉपिक वाइज प्रैक्टिस पेपर हम आपको देंगे, tier 2 classes tier 1 exam के बाद भी हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे, डाउट क्लास सैटरडे को देंगे, हैंड रिटन नोट्स आपको देंगे। और हैंड रिटन नोट्स के लिए वैसा ही एक ग्रुप है जैसा मैंने GS by Navdeep sir बताया आपको। वीकली करंट अफेयर्स और रिकॉर्डेड क्लास आपके 24/7 क्विक रिवीजन के लिए अवेलेबल रहेंगी। तो यानी कि अगर आप इस पूरे के पूरे कोर्स में अपने आप को इनरोल करते हो तो यहाँ नौ सौ निन्यानवे रुपए इसका प्राइस है, वो दे मत दीजिएगा। यहाँ पे ऑलरेडी एक जून 75 कोड लगा है ना, मैं आपको एक कोड बताऊंगा, उससे आपको इससे ज्यादा ही डिस्काउंट मिलेगा, और वो कोड है Y263। जैसे ही Y263 लगाया आपने, देखिए 999 में जो मिल रहा था बैच वो आपको नौ सौ उन्नीस रुपए का मिल रहा है, और इससे भी ज्यादा इजीली आपको अवेलेबल हो सकता है। आप अपना कमेंट सेक्शन देखें, कमेंट सेक्शन में ब्लू कलर से लिंक लगी हुई है सबसे पहली। जैसे ही ऐप डाउनलोड करेंगे, ऐप डाउनलोड करने से आपको मिल जाएंगे कॉइन, और ऐप से जो कॉइन मिलेंगे, कॉइन के साथ साथ आपको जो कूपन कोड मैंने दिया उस कूपन कोड को लगाइए, और वो कूपन कोड है वाई दो सौ तिरसठ। जैसे ही वाई टू सिक्स थ्री को लगाएंगे, coin plus Y two six three, ये आपको देगा लगभग 80% ऑफ। यानी कि ये जो बैच है, ये बैच आपको लगभग 880 रुपए में 12 महीनों के लिए मिल जाएगा। और अगर मैं आपसे कहूं कि कोई बैच आपको 880 रुपए में वो भी मिल रहा है 12 महीने के लिए, तो इसका अर्थ ये है कि वो बैच मुश्किल से आपको मिल रहा है 75 रुपए प्रति माह से भी कम। और ये जो 75 रुपए प्रति माह से भी कम में आपको बैच मिल रहा है, इससे ज्यादा अफोर्डेबल अब आपके लिए क्या हो सकता है। तैयारी कीजिए, बहुत मेहनत कीजिए और खूब कोशिश कीजिए कि आप पढ़ते रहें। Thank you so much. मजा आ गया होगा आप सभी लोगों को ancient history के इस सेशन में। बताइएगा कमेंट सेक्शन में तीसरा पार्ट लेकर के आना है या नहीं। जय हिंद।